ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ.
ಖಾಲಿ ಜಾಗ ಭರ್ತಿ ಮಾಡಿ, ಹೊಂದಿಸಿ ಬರೆದು ಲೆಕ್ಕ ಮಾಡಿ,
ಚಿತ್ರ ಬರೆದು ಭಾಗವ ಹೆಸರಿಸಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಶ್ನೆಗೂ ಉತ್ತರಿಸಿ.
ಪಾಸು ಫೇಲು ಗೆಲುವು ಸೋಲು ಜೀವನ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮಿಗಿಲು.
ಅಂಕಗಳೆಂದರೆ ಮೇಲಿನ ತೊಗಟೆ, ವಿದ್ಯೆ ಅದರ ಒಳಗಿನ ತಿರುಳು. ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ.
Pariksha Vani.
नमस्कार, मेरा नाम महेश एम पाटिल है। मैं बेंगलुरु के ओक्कलिगर संघ हाई स्कूल श्रीगंधद कावलो यहाँ पे हिंदी शिक्षक के तौर पर मैं काम कर रहा हूँ।
सभी को नमस्कार। मैं संजय कुमार गणपति राठौड़, सरकारी हाई स्कूल बाजनहट्टी, मागड़ी तहसील और रामनगर जिला से आया हूँ।
आज हम लोग तृतीय भाषा हिंदी दसवीं कक्षा के इस पुनर्मनन कार्यक्रम में प्रतिदर्श प्रश्न पत्र दूसरा, इसका हम विश्लेषण आज करने जा रहे हैं।
आज हम जो प्रश्न पत्रिकाएं होती हैं वो प्रश्न पत्रिकाएं में किस तरह से प्रश्न पूछा जाता है, आप उसके बारे में थोड़ा बताएंगे तो छात्रों को बहुत हेल्प होता है सर।
जी जी सर, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। अक्सर दोस्तों आपको एक बात याद रखनी है, परीक्षा में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर वैसे प्रश्नों के तरफ अगर आप ज़्यादा ध्यान देंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा।
जी। अच्छा।
तो मैं यहाँ पे सबसे पहले बताना चाहूँगा प्रश्न किस तरह के होते हैं। तो पहले आप यहाँ पा रहे अभी बोर्ड में कौन, कब, कहाँ, किसने, क्या, ये सारे जो प्रश्न हैं, ये सारे जो प्रश्न हैं, इन प्रश्नों का अगर आप उत्तर पाएंगे, वो कौन था, उसका जन्म कब हुआ, वह कहाँ से आया था, किसने देखा, क्या नाम था उसका, ये सारे जो प्रश्न है ना, इनके उत्तर एक शब्द होते हैं। यानी आप अपने स्मरण शक्ति के द्वारा याद करके जिन जिन प्रश्नों का उत्तर देते हैं वो स्मरण शक्ति को परखने वाले, यानी आपकी स्मरण शक्ति को परखने वाले प्रश्न होते हैं। परीक्षा में अक्सर इनका जो महत्व होता है ना सर जी, वो बहुत कम होता है।
जी। नहीं।
लगभग मैं बता सकता हूँ, यहाँ पर अगर आप मार्क्स के लिए देखेंगे, मैंने यहाँ पे 16 अंक के लिए दिखाया है, क्योंकि कविता कंठस्थ भी जो है वो इसी के अंतर्गत आता है।
अच्छा।
तो इसलिए क्या होता है, वो 12 और 4 मिला के कुल 16 अंकों का जो प्रश्नों का जो अंक बार इस प्रकार होता है।
अच्छा, बहुत बहुत
तो इन प्रश्नों का जो मूल्य है वो बहुत ही कम है। अक्सर अंग्रेजी में कहा जाता है कि रोट मेमोरी को ज़्यादा महत्व न दे, इसलिए पूरे प्रश्न पत्र में, चाहे वो Kannada हो या हिंदी हो या अंग्रेजी हो सर, उसमें इन प्रश्नों के जो संख्या होती है तो बहुत कम होती है।
जी जी गुरुजी,
तो इस प्रकार बच्चों को यहाँ ध्यान देना होगा कि दोस्तों ऐसे प्रश्नों के ऊपर आप ज़्यादा ध्यान न दें, तो इसलिए आपको ऐसे प्रश्नों के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना होगा।
अच्छा
जो अभी मैं बोर्ड पर भी दिखा रहा हूँ, यहाँ पे कई सारे उदाहरण बता रहा हूँ प्रश्नों के, कैसे करके, क्यों, क्या, विवरण दीजिए, वर्णन कीजिए, आशय स्पष्ट कीजिए, ऐसे प्रश्न बहुत ही होते हैं।
जी,
यानी इन प्रश्नों का जो महत्व बहुत है। मतलब लगभग कितने अंकों के लिए होते हैं, यहाँ पर सर दिखा रहे, जैसे बोर्ड पर दिखाया जा रहा है, लगभग 64 मार्क्स से ज़्यादा, यानी चौंसठ मार्क्स से भी ज़्यादा प्रश्न, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं।
कुछ छात्र देख रहे हैं कि आपने कहा स्मरण में, स्मरण में क्या है और आपने कहा अभिव्यक्ति के लिए में यहाँ पर क्या है, इसलिए ये इन दोनों के प्रश्न कैसे होंगे इसके बारे में थोड़ा बताइए।
हाँ, हम्म हम्म हाँ हाँ, आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया। तो यहाँ देखिए, जो फर्स्ट टेबल में जो क्या दिखाया गया है दोस्तों, यहाँ है अभिनव मनुष्य कविता के कवि का नाम क्या है। अगर ऐसा प्रश्न करेंगे गुरुजी तो आंसर होगा रामधारी सिंह दिनकर, यानी एक शब्द, यानी दिनकर भी लिख सकते हैं, बस एक शब्द को याद करके लिखते हैं।
जी जी हाँ अच्छा हाँ लिख
ये आपके स्मरण शक्ति यानी रोट मेमोरी को टेस्ट करने वाला प्रश्न है। यहाँ मैंने दूसरे टेबल में आपको दिखाया है, तालिका में दिखाया है कि वहाँ क्या करके है, यानी अभिनव मनुष्य कविता का संदेश क्या है। ऐसा अगर प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है तो ये प्रश्न आपको सोचने के लिए मजबूर करेगा।
हाँ, आपने बहुत बढ़िया सभी छात्रों को या अध्यापकों भी समझ में आया है कि परीक्षा में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे।
हम्म हम्म
इस मनन कार्यक्रम कार्यक्रम में उनको सब लोग छात्रों को हेल्प होगा। तो देखिए सर, आगे आगे के
आगे की बात यह है संजय जी, हम ये जानना चाहेंगे कि आपसे कि प्रश्न प्रकार कैसे होंगे। हम्म
प्रश्न प्रकार की दृष्टि से अंक बार इस प्रकार बांटा जाता है सर जी।
जी
जो देखिए आप सभी छात्र, आप बच्चों, आप देख रहे होंगे कि आपके स्क्रीन पर, टीवी के स्क्रीन पर आ रहा है, यहाँ पर प्रश्न प्रकार है और प्रश्नों की संख्या है और अंक है और कुल अंक कितना है। तो देखिए अक्सर हम सबसे पहले जो हमारी प्रश्न पत्रिका में बहुविकल्पीय प्रश्न प्रश्न से ही प्रारंभ होता है।
जी जैसे बहुविकल्पीय प्रश्नों के अंतर्गत जैसे आपने कहा, इसमें सिर्फ केवल व्याकरण के प्रश्न पूछे जाते हैं, मतलब व्याकरण के जितने भी अंश होंगे वो सिर्फ बहुविकल्पीय प्रश्नों के अंतर्गत पूछे जाते हैं दोस्तों।
जी सर, हाँ जी जी।
ये आठ अंश होते इसके अंतर्गत। जैसे अभी इसमें इससे पहले एक बार बताया गया है, जैसे विलोम शब्द, लिंग, वचन, कारक, मुहावरे, संधि, समास, प्रेरणार्थ क्रिया। तो लगभग किताब के अंत में, अभ्यास के अंत में लगभग बारह अंशों के बारे में बताया गया है, उनमें से केवल आठ अंशों की गणना इसमें की जाती है दोस्तों।
जी।
तो इसलिए आपको ध्यान देना होगा कि व्याकरण के जितने भी प्रश्न आएंगे दोस्तों, वो सभी प्रश्न बहुविकल्पीय प्रश्नों के अंतर्गत पूछे जाते हैं दोस्तों।
इसके बाद सर जी, गुरुजी, अनुरूपता के चार प्रश्न होते हैं अनु अनुरूपता के लिए।
हम्म। हाँ जी, यानी हाँ जी, एक एक अंक के चार प्रश्न होते हैं दोस्तों।
जी, और उस चार प्रश्न के लिए और चार अंक होते हैं।
अनुरूपता के अंतर्गत गद्य और पद्य से जुड़े सवाल इसमें पूछे जाते हैं। यानी पहले दो शब्दों के संबंधों के अनुरूप तीसरे शब्द का संबंध क्या है, उस संबंध को स्पष्ट करने की बात है, इसे सोच समझकर लिखना है।
जी जी हाँ हाँ गुरुजी आगे देखेंगे। हाँ, एक वाक्य के प्रश्न एक अंक के लिए चार प्रश्न होते हैं।
जी जी
जी सर, जी गुरुजी। और उसके बाद दो तीन वाक्यों के प्रश्न आठ होते हैं और दो अंक के लिए, कुल मिलाकर सोलह हो गए।
जी, जैसे आपने इसका जिक्र किया सर जी, तो एक वाक्य के प्रश्नों के अंतर्गत उसका स्टेम देखना होगा। एक एक वाक्य के एक एक पूर्ण वाक्य में आपको उत्तर लिखना है, एक शब्द में नहीं है। एक वाक्य के चार प्रश्न होंगे वहां पे, उन चार प्रश्नों का उत्तर पूर्ण वाक्य में आपको लिखना है। और इसमें गद्य और पद्य से जुड़े हुए होंगे, पूरक वाचन के अंतर्गत इसके प्रश्न पूछे नहीं जाते। और जैसे आपने दो तीन वाक्यों की बात की सर, दो तीन वाक्यों में उत्तर दीजिए करके दिया गया है ना, तो यहाँ पे आठ प्रश्न होंगे सर जी।
अच्छा
इसमें चार गद्य से होते हैं, दो कविता विभाग से होते हैं और दो प्रश्न जो है वो पूरक वाचन से अक्सर पूछे जाते हैं। कुल मिला के आठ प्रश्न जो होते हैं दो या तीन वाक्यों के अंतर्गत प्रश्नों का उत्तर देने के लिए सर।
अच्छा सर, उसके बाद सर तीन चार वाक्यों के प्रश्न आठ होते हैं और तीन अंक के लिए चौबीस अंक हो गए।
जी जी, हम्म,
उसके साथ अनु अनुवाद भी तीन अंक के लिए होता है, उसके बारे में थोड़ा बताइए सर।
बिल्कुल सही सर। तीन चार तीन चार वाक्यों में लिखने के लिए यहाँ पे आठ प्रश्न होते हैं अक्सर। इन, इन इसे और अनुवाद को मिलाकर तीन अंक के नौ प्रश्न होते हैं गुरुजी इसके अंतर्गत।
नो नो प्रश्न, हाँ जी
तो तीन और चार अंकों के प्रश्नों के अंतर्गत दोस्तों पांच प्रश्न गद्य से पूछे जाते हैं, तीन प्रश्न पद्य भाग से पूछे जाते हैं और एक जो है वो रचना विभाग के अंतर्गत अनुवाद का है, जहां Kannada या अंग्रेजी में अनुवाद करने के लिए दोस्तों आपको कहा जाता है। जैसे आप वाक्य रचना की बात हो या व्याकरण रच-, व्याकरण की बात हो, इन सभी विचारों को इसमें खास तौर पर जोर दिया जाता है और उसको परखा जाता है और इन विचारों की परीक्षा इसमें की जाती है। तो इसलिए आप अपने शब्दों में, है ना, चार पांच वाक्यों में क्या कर सकते हैं, उस विषय का विषय का प्रतिपादन आप कर सकते हैं दोस्तों।
लिख सकते हैं। चार पांच वाक्य के प्रश्न दो होते हैं सर।
जी
आ, शायद आप आप लोगों को पता है कि शायद एक गद्य से और एक पद्य पद्य
जी जी सर। गद्य भाग से अक्सर पूछा जाता है दोस्तों। ऐसे चंद पाठ है, पूरी किताब में ऐसे चंद पाठ है, उन उन पाठों के अंतर्गत क्या होता है, वहां पे विकल्प दिया जाता है गुरुजी, यानी छात्र के मदद के लिए विकल्प दिया जाता है, दो प्रश्न दिए जाते हैं और उसी पाठ के अंतर्गत एक प्रश्न होता है, तो उसमें से एक प्रश्न को उठाकर क्या करना है आपको, आप अपने विचारों को बहुत ही विवरणात्मक ढंग से क्या करना होगा, उन विचारों का प्रतिपादन या प्रकट करना होगा।
विकल्प। जी जी
तो एक गद्य भाग से होता है एक प्रश्न, उसके बाद एक कविता विभाग के अंतर्गत एक चार अंक का एक बहुत बड़ा प्रश्न जो बच्चों के लिए बहुत ही प्यारा है मैं समझता हूँ, वो वह है कविता कंठस्थ के लिए एक प्रश्न पूछा जाता है।
गुरुजी, ये कविता कंठस्थ के लिए पूछा जाता है ना, उसे विकल्प दिया जाता है क्या?
हम्म, हाँ नहीं सर, आजकल के जो प्रश्न पत्र में आपने देखा होगा, जो नव, जो हम लोग प्रतिदर्श प्रश्न पत्र यानी मॉडल पेपर को जो पहले में देखा बता चुके हैं और दूसरे में भी हम बताने जा रहे हैं, तो अक्सर आप जान गए हैं दोस्तों आप अपने अध्यापकों के ज़रिए, क्योंकि इसमें विकल्प नहीं दिए जाते, क्योंकि कविता कंठस्थ के लिए दो कविताएं निर्धारित है, एक है तुलसी के दोहे और दूसरा है कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इन दो कविताओं के अंतर्गत एक कविता को कविता कंठस्थ के लिए चयन किया जा सकता है। आमतौर पर जैसे आपने इसका अच्छा जिक्र किया, अगर तीन अंक के लिए यानी हम रसग्रहण की बात करते हैं, एक प्रश्न जो आता है प्रश्न का प्रकार की दृष्टि से रसग्रहण जो प्रश्न जो है वो उसमें मौलिकता का आकलन किया जाता है, यानी एक एक कविता कवितांश को देकर वहाँ उसका भावार्थ लिखने के लिए कहा जाता है और उसमें उसमें कविता में निहित मूल्य को, संदेश को परखने के लिए ज़्यादा जोर दिया जाता है।
जी जी गुरुजी,
मैं समझता हूँ सर, पूरी किताब में अगर कविताओं के अंतर्गत देखा जाए तो मौलिकता से भरे प्रश्न जो है वो मौलिकता से भरे हुए जो विचार जो है वो दोहों के अंतर्गत है, इसलिए अक्सर दोहों को इसके अंतर्गत चयन किया जाता है भावार्थ के लिए।
बहुत
और बचा जो है अगर दोहे को अगर इसका अंतर्गत चयन किया जाता है तो बची हुई कविता जो है वो कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। जैसे पेज नंबर 153 में जैसे बताया गया वो आखिर की छः पंक्तियां हैं, उन छः पंक्तियों को अगर आप बच्चे छात्र अच्छी तरह से तैयार कर लेते हैं तो मैं समझता हूँ चार अंक वे आसानी से इस प्रश्न के अंतर्गत वे पा सकते हैं सर।
समझते से प्राप्त करते हैं। जी सर।
जी सर।
उसके बाद अपठित गद्यांश, ये चार अंक के लिए एक प्रश्न होता है।
जी जी सर।
उसके बाद निबंध रचना, चार अंक के लिए एक प्रश्न।
हाँ हाँ सर।
और ये इस बार से यानी इस बार से पत्र लेखन के लिए पांच अंक दिया गया है, एक प्रश्न, उसमें विकल्प होते हैं।
हाँ हम्म जी सर।
जी सर।
जी सर, जी सर। जैसे जैसे आपने कहा कि अपठित गद्यांश यानी अंग्रेजी में हम उसे अनसीन पैसेज करके कहते हैं, जो किताब से बाहर की बात है, आपके स्तरानुकूल है ना, एक पैराग्राफ का चयन किया जाता है, एक एक अनुच्छेद का चयन किया जाता है, तो उसके अंतर्गत चार प्रश्न, छोटे छोटे चार, एक वाक्य के चार प्रश्न पूछे जाते हैं दोस्तों।
अपठित
तो उन चार प्रश्नों को क्या करना पड़ेगा, उस अनुच्छेद को पढ़कर क्या करना है, उन प्रश्नों का उत्तर देना है।
जी।
तो उसके बाद एक निबंध है। निबंध के लिए नेशनल कोर एलिमेंट्स के आधार पर जिन विचारों को लिया जाता है, अक्सर जब किताब जो बनती है जो उन्हीं विचारों पर आधारित बनती है और किताब के अंत में भी निबंध के कई विषय बताए गए हैं, तो आमतौर पर एक निबंध का जो विषय है तो ज़रूर उन पर होता ही है।
जी
तो इसलिए आपको ध्यान देना होगा, निबंध चार अंक का एक बहुत बड़ा प्रश्न है, तो इसलिए आपको उसे उसको अच्छी तरह से प्रस्तुत करना होगा। जैसे सर ने आपने कहा जो पत्र लेखन जो है वो पाँच अंक के लिए है, यानी बहुत बड़ा प्रश्न है।
जी, पाँच अंक
यानी इस बार आपने देखा होगा कि हर सब्जेक्ट के जो प्रश्न के प्रश्न पत्र के प्रारूप में यानी डिज़ाइन में आपने देखा होगा पांच अंक का एक प्रश्न होता ज़रूर ज़रूर है। तो इसलिए प्रश्न पत्र पत्र लेखन को यहाँ ज़्यादा जोर दिया गया है। तो इसलिए आपको बहुत ही सतर्कता से, सावधानी से पत्र लेखन को प्रस्तुत करना होगा, क्योंकि ये पाँच अंक का बहुत बड़ा प्रश्न है दोस्तों। तो इस प्रकार प्रश्न प्रकार की दृष्टि से पूरे अस्सी अंक का जो प्रश्न प्रकार, प्रश्न भार इस प्रकार यह बनता है।
जी गुरुजी, अब हम जो हमारी कर्नाटक माध्यमिक शिक्षा परिषद मंडल द्वारा मॉडल क्वेश्चन पेपर दूसरा, आ, इसके पहले यही यही पर हमारे ये पुनर्मनन कार्यक्रम द्वारा आपने पहला प्रश्न का, पहला मॉडल क्वेश्चन का आपने उसके बारे में विस्तार से बताया था।
हम्म जी। हम्म जी सर।
अब आज हम ये दूसरा मॉडल के बारे में, क्वेश्चन के बारे में विस्तार से हम उसे जानकारी हासिल करेंगे। इन प्रश्नों को किस तरह से लिखना चाहिए। हाँ बच्चों, आपके लिए आप जल्दी से अपना एक किताब और नोटबुक और पेन लेकर बैठे रहिए और ज्ञान से जब हम यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रश्न के बारे में यहाँ चर्चा होगी, किस तरह से प्रश्न लिखना चाहिए, तब आप लोग उसे नोट करना चाहिए।
जी बिल्कुल। बिल्कुल।
हमारे साथ साथ आप भी उत्तर देने की कोशिश करना चाहिए।
तो यहाँ पर है प्रश्न का जो मेन ढांचा जो है, निम्नलिखित प्रश्नों के लिए चार चार विकल्प सुझाए गए हैं, यानी चार विकल्प आपको सजेस्ट किया गया है, उनमें से सर्वाधिक उचित विकल्प को चुनकर लिखिए करके चार विकल्प दिए जाएंगे। उन चार विकल्पों में से जो सर्वाधिक उचित विकल्प है यानी योग्य विकल्प है उसे चयन करके आप उसके संकेत चिन्ह के साथ आप लिखेंगे। तो चलिए संजय सर।
जी दोस्तों, आप भी तैयार हैं ना? तो देखिए, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन के सामने, गुण का विलोम शब्द क्या है?
जी।
और एक बार कह रहा हूं, गुण का विलोम शब्द क्या है? तो देखिए, इसका चार विकल्प दिए गए हैं। पहला ए ऑप्शन है निर्गुण, बी ऑप्शन है सगुण, सी ऑप्शन है सुगुण, डी ऑप्शन है दुर्गुण। तो गुरुजी, अगर हम ये ऑप्शन देखते हैं, विकल्प देखते हैं, तो हमें समझ में आता है कि सभी एक ही प्रकार के दिखाई दे रहा है।
जी।
कुछ लोग, कुछ छात्र क्या करते हैं, देखते ही कोई एक आंसर लिख देते हैं, क्योंकि सभी एक ही तरह दिखाई देता है उनको।
जी जी बिल्कुल।
इसलिए आप लोग थोड़ा इसका विस्तार के साथ बताते हुए इसका आंसर भी आप बताइए सर जी।
हाँ जी सर। जैसे दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे गुण का विलोम शब्द क्या है। जैसे आपके दिमाग में आ रहे होंगे, अरे मैंने जो सोचा था वो यहाँ पे ऑप्शन में नहीं, ये बात नहीं है। जो प्राश्निक जब प्रश्न पत्र बनाता है तो इसमें बहुविकल्पीय प्रश्नों की जो रचनाएं बहुत ही होशियारी से, सतर्कता से बनाई जाती है, उसमें से एक बिल्कुल सही जवाब होता है, जो दूसरा जो लगे कि बिल्कुल नज़दीकी जवाब होगा, और बाकी के दो देखते ही हमें पता चलता है कि बिल्कुल ये भाई नहीं है।
जी
तो यहाँ आप देख रहे हैं कि निर्गुण जो है, गुण का निर्गुण नहीं हो सकता। निर्गुण यानी जो निराकार रूपी परमात्मा को हम निर्गुण कहते हैं, तो सुगुण नहीं होगा, सगुण भी नहीं होगा, तो दुर्गुण, गुण का दुर्गुण होगा, तो दुर्गुण इसके लिए मेरे ख्याल से ये सही जवाब है। तो ऑप्शन डी जो है वो दुर्गुण जो है इसका सही उत्तर है।
हाँ, शायद बच्चों का भी सही जवाब होगा।
हम्म जी बिल्कुल, उन्होंने भी वही सोचा होगा, सही सोचा आपने।
जी सोचा होगा। जी सर, जी
देखेंगे अगले प्रश्न की ओर हम अग्रसर होते हैं।
सर, उसी तरह मैं एक बात बताता हूँ।
हम्म हम्म
हमारी प्रश्न पत्रिका अगर ये व्याकरण अंश के सरलता से कठिनता की ओर होती है, है ना सर?
जी बिल्कुल सही बताया आपने। हमेशा एक प्रश्न पत्र में शुरू शुरुआत शुरुआत में ही आपको डराने वाले प्रश्न नहीं होते, है ना।
जी जी।
बिल्कुल सरल सरलता से कठिनता की ओर अग्रसर होने वाले प्रश्न होते हैं। जो शुरुआती प्रश्न जो बहुत ही आसान होते हैं, ये जो है आपके अभ्यास से चुने हुए उदाहरण होते हैं, तो इसलिए कोई डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। सरलता से कठिनता की ओर अग्रसर होता है प्रश्न पत्र।
तो दूसरा प्रश्न देखेंगे इस गुरुजी।
ठीक है सर,
जनक का स्त्रीलिंग रूप है।
विकल्प
पहला विकल्प जननी, दूसरा विकल्प जानू, तीसरा जानकी, चौथा जन्म।
जी। देखिए प्रश्न भी ऐसे ही दुविधाजनक है। देखिए जनक बोलते ही आपको कहाँ कहीं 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 ना कहीं रामायण की याद आ जाती है ना। जनक की पुत्री जानकी, हाँ करके जानकी वो सीता, सीता का नाम है और एक नाम है, ऐसे दुविधा में पड़ जाएंगे आप, तो इसलिए आपको ध्यान देना होगा।
जी, जनक महाराज। जी
जनक का मतलब है पिता, है ना, है ना, जो जन्म देने वाला जनक, तो जनक का स्त्रीलिंग रूप है जननी करके, जो ऑप्शन ये जो है मेरे ख्याल से वो सही है। जानू, जानकी, जन्म जो है वो गलत जवाब हो जाएंगे, तो उत्तर होगा सर जी ये ऑप्शन, ऑप्शन ये जो जननी जो है वो सही जवाब है सर।
सर, आ, आप तो आप इस तरह से जो प्रश्न पूछा जाएगा तब आप हम बता देंगे कि जननी और ये लिंग के बारे में और किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे।
हम्म। जी आपने बिल्कुल सही सही बात बताई, यहाँ पे सही बात बताई आपने। अक्सर ये जो ये जो होते हैं, जो व्याकरण के जो प्रश्न होते हैं ना सर, इनमें पूछने के दो अंदाज होते हैं। जैसे मैंने अभी शुरुआत के तौर पर आपको बताया था कि प्रश्न कैसे होते हैं, आ, कौन कब कहाँ किसने क्या करके बताया, तो जो स्मरण को परखने वाले प्रश्न हैं, जो ऊपर जो गुण जो है वो स्मरण शक्ति को परखने वाला प्रश्न है, उसको सीधा पूछा गया था। प्रश्न पूछने का और एक अंदाज हो सकता है, जैसे हमने यहाँ पे दिया जनक का स्त्रीलिंग रूप है करके दिया गया, तो आपने इसे पहचाना जननी करके। इस प्रश्न को और एक तरीके से पूछा जा सकता है कि वो ऐसा है कि निम्नलिखित शब्दों में स्त्रीलिंग है करके दिया जाएगा, वहां तीन पुल्लिंग शब्द को देंगे और एक ऑप्शन में क्या करेंगे, स्त्रीलिंग शब्द को देंगे, तो आपको एक स्त्रीलिंग को पहचानने का या उसे चुनने का या चयन करने का एक जवाब दिया जाता है, प्रश्न दिया जाता है।
हाँ जी, स्त्रीलिंग देंगे, पहचान
तो इसलिए आपको ध्यान रखना होगा कि ऐसे प्रश्न दो दो शैली में पूछे जाते हैं। जैसे मैंने एक तौर पर ये सीधा है, दूसरा है निम्नलिखित शब्दों में स्त्रीलिंग है या निम्नलिखित शब्दों में पुल्लिंग है करके ऐसा प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों।
पुल्लिंग है। जी सर, तीसरा प्रश्न देखेंगे सर गुरुजी।
हाँ
कमर कसना इस मुहावरे का अर्थ है।
जी।
इसका चार विकल्प दिया गया है। पहला विकल्प है तैयार होना, बी कसकर बांधना, सी कमर तोड़ना, डी झुक जाना। और एक बार, ए तैयार होना, बी कसकर बांधना, सी कमर तोड़ना, डी झुक जाना।
देखिए देखिए जैसे मैंने बताया था दोस्तों, कमर कसना एक मुहावरा है। अंग्रेजी में आप ईडियम्स करके कहते हैं, Kannada ದಲ್ಲಿ ನಾವು ನುಡಿಗಟ್ಟು ಅಂತಂತೀವಿ। Kannada में भी इसका प्रयोग है, टोंक कट्टी निंतರು करके इसका ऐसा इस मुहावरे का प्रयोग है Kannada में।
हाँ जी जी,
कमर कसना इस मुहावरे का अर्थ है, जैसे किताबी मुहावरों को ही यूज करते हैं अक्सर प्रश्न पत्र में, तो कमर कसना यानी तैयार होना करके। तो मेरे ख्याल से बाकी कसकर बांधना, कमर तोड़ना या झुक जाना जो उत्तर है वो गलत होंगे।
अच्छा सर,
ऑप्शन ये जो है मेरे ख्याल से तैयार होना जो है वो इसका सही जवाब है। तो उत्तर है ऑप्शन ए तैयार।
ये तैयार होना, बहुत बढ़िया सर जी।
जी जी सर।
और चौथा प्रश्न देखेंगे, देना शब्द का प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया रूप है। देना शब्द का प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया रूप है। इसका चार विकल्प देखेंगे। ए दिनाना, बी दिलाना, सी दे आना, डी दो ना।
अक्सर एकारांत जो क्रिया शब्द होते हैं वो ईकारांत में बदलते हैं जब प्रेरणात्मक क्रियाएं बना देते हैं। जैसे देख का दिखाना दिखवाना, उसी प्रकार क्या होगा यहाँ पे देना का दिलाना प्रथम प्रेरणार्थक, दिलवाना द्वितीय प्रेरणार्थक होगा। तो इस प्रकार दुविधा पैदा करने के लिए ऐसे गलत शब्दों का प्रयोग किया गया है।
जी अच्छा अच्छा
तो दिलाना इसका सही जवाब है।
गुरु जी, और आ, ऐसे भी पूछ सकते हैं ना, निम्नलिखित शब्दों में से प्रथम प्रेरणार्थ का उदाहरण कौन सा है?
हम्म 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 जी बिल्कुल, जैसे आपने कहा बिल्कुल सही है, उस अंदाज से भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित शब्दों में प्रथम प्रेरणार्थक क्रियारूप है करके पूछेंगे।
जी जी
जैसे देखना, दिखाना, दिखावट, देखो करके दे देंगे, तो ऐसे ही दे देंगे।
हम्म जी।
सर ने जैसे कहा उस अंदाज से भी पूछा जा सकता है, ऐसे सीधा भी पूछा जा सकता है।
अत्यधिक शब्द में संधि है।
जी
अत्यधिक शब्द में संधि है। ए विकल्प यण, बी गुण, सी वृद्धि, डी अयादि।
जी, संधि एक बहुत ही बड़ा चैप्टर है जिसे आप नवीं कक्षा से पढ़ते हुए आ रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे अत्यधिक शब्द दिया गया है। अत्यधिक शब्द का अगर हम विग्रह करेंगे संजय जी, अति प्लस अधिक अत्यधिक।
जी जी
अति जो पहले शब्द का अंतिम वर्ण क्या है, अति यानी ह्रस्व ई की मात्रा है, और अधिक दूसरे शब्द का जो प्रथम वर्ण है वह अ है।
ई ई अ
ई और अ के मिलन से यहाँ य जो वर्ण का सृजन हुआ है, तो य के आने से यह यण संधि है करके आसानी से इसे पहचाना जा सकता है दोस्तों।
पहचान सकते हैं। देखिए उत्तर देखेंगे।
हम्म तो
उत्तर ए यण संधि। जी जी जी
यण संधि ठीक है सर। तो इस प्रकार ए यण संधि करके आपको लिखना होगा। आपको सिर्फ यहाँ पे ऑप्शन के साथ संधि का नाम लिखना होगा, वहाँ विग्रह करने की कोई ज़रूरत नहीं, जैसे आप दिमाग में कर लीजिए। और मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे विग्रह का प्रयोग आपके सामने किया दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न की ओर जाते हैं संजय जी।
जी। अगला प्रश्न है, गुरु दक्षिणा शब्द में समास है। गुरु दक्षिणा शब्द में समास है, तो पहला ऑप्शन है कर्मधारय, बी तत्पुरुष, सी अव्ययीभाव, डी बहुव्रीहि। इनमें से कौन सा बहुव्रीहि समास, इसमें कौ, कौन सा आंसर होगा सर?
समास ठीक है। गुरु दक्षिणा शब्द आप देखते ही आप पहचान गए कि गुरु के लिए दक्षिणा है ना, तो इसका विग्रह भी ऐसे किया जाता है। आपको यहाँ विग्रह नहीं पूछा गया है, गुरु के लिए दक्षिणा, गुरु दक्षिणा। विग्रह करने पर देखिए जिन जहां कारक शब्दों का प्रयोग किया जाता है, के लिए संप्रदान कारक का प्रयोग किया गया है। और यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, दक्षिणा की बात कर रहे हैं।
जी
दूसरा पद प्रधान है संजय जी यहाँ पर।
अच्छा, जैसे राजकुमार, राज का कुमार, राजकुमार, यानी कि राजा राजकुमार।
हम्म हम्म हाँ, राजा का कुमार राजकुमार, यहाँ दूसरा पद पद प्रधान, यहाँ पर हम कुमार की बात कर रहे हैं, है ना।
अच्छा हाँ जी
तो जहां दूसरा पद प्रधान है तो वह तत्पुरुष समास का उदाहरण हो सकता है, बिल्कुल।
जी तत्पुरुष।
तो ऑप्शन बी तत्पुरुष समास जो है इसके लिए सही जवाब होगा।
बेलूर मंदिर डैश शिल्पकला अनोखी है। इसका चार ऑप्शन है, ए का, बी के, सी की, डी की।
बेलूर मंदिर डैश शिल्पकला अनोखी है। अगर शिल्पकला यहाँ पे देखना होगा कि ये पुल्लिंग है स्त्रीलिंग है। शिल्पकला शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है। जब अगला शब्द अगर स्त्रीलिंग है तो वहाँ पे संबंध कारक की का प्रयोग किया जाता है। जो ऑप्शन डी जो है वह की जो है, ऑप्शन डी जो संबंध कारक है, बेलूर मंदिर की शिल्पकला अनोखी है। हाँ, की जो इसका उत्तर सही है सर।
इसका उत्तर की, डी ऑप्शन। ओके सर, आगे के प्रश्न की ओर जाएंगे। बाल शक्ति की जय वाक्य के लिए प्रयुक्त विराम चिन्ह है।
हाँ
इसका चार ऑप्शन देखेंगे। पहला है अल्प विराम, दूसरा पूर्ण विराम, तीसरा विस्मयादिबोधक, चौथा प्रश्नवाचक।
जी, ये विराम चिन्ह से जुड़ा हुआ प्रश्न है दोस्तों। ये ऊपर वहां पे प्रश्न दिया गया आपको बाल शक्ति की जय करके। जैसे ही आप इस वाक्य को पढ़ेंगे, जैसे सर ने कहा, कईयों के चेहरों पर मैंने देखा कि आपके पास जवाब है अभी। वहां पे प्रचिन्ह नहीं दिया गया ना सर, सिर्फ वाक्य दिया गया है, अधूरा वाक्य है।
वाक्य वाक्य
क्यों करके नीचे बताया गया दोस्तों आपको, वाक्य के लिए उपयुक्त विराम चिन्ह आपको चुनना है। तो इसलिए वहां पे चिन्ह इसलिए नहीं दिए गए कि कभी कभार क्या होता है, ए के बगल में आप कोई अल्प विराम डालेंगे तो शायद ही प्रिंट दिखाई देगा आपको।
दिखाई नहीं।
तो इसलिए शब्द के फॉर्मेट में क्या किया गया, उसको वहां पे प्रिंट किया गया है। तो यहाँ पे बाल शक्ति की जय करके यहाँ पे हर्ष, उल्लास, है ना, भय, घृणा, इन सारी भावनाओं को प्रकट करने के लिए एक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है।
किया जाता है
कौन सा है बच्चों? यस, बिल्कुल सही बताया आपने, वह है, कौन सी है?
जी।
बिल्कुल सही है जी, विस्मय आदि बोधक।
विस्मयादिबोधक
Kannada में आपको इसमें क्या कहते हैं? भावसूचक चिन्ह करके कहते हैं, मार्क ऑफ एक्सक्लेमेटरी करके अंग्रेजी में कहा जाता है दोस्तों।
जी जी।
अब तक जो हमने क्या किया, आठ व्याकरण के अंशों को यहाँ पे बहुविकल्पीय प्रश्नों के अंतर्गत हमने चर्चा की। तो अब के बाद क्या होगा, बिल्कुल अलग हटके गद्य और पद्य से जुड़े हुए प्रश्न होंगे। तो अगला जो परिचय देंगे संजय जी।
अनुरूपता के प्रश्न इस प्रकार होते हैं।
जी
निम्नलिखित प्रथम दो शब्दों के सूची सूचित संबंधों के अनुरूप तीसरे शब्द का संबंधित शब्द लिखिए।
जी, बिल्कुल सही सही फरमाया आपने। यहाँ पे गद्य और पद्य से जुड़े हुए चार प्रश्न होंगे दोस्तों। यानी पहले दो शब्दों का संबंध क्या है, उस संबंध को आपको सही तरह से पहचानना होगा, तभी आप तीसरे शब्द का जो संबंध क्या कर सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं।
संस्था
बताया गया है जैसे निमकौड़ी कड़वा, ठीक है, कश्मीरी सेब क्या है करके पूछा गया आपके सामने।
जी जी अच्छा सर, इस प्रश्न को हम देखते हैं, हमें पता चलता है कि नीम कौड़ी कड़वा, यानी कि स्वाद के बारे में यह प्रश्न पूछा गया है, है ना सर गुरुजी?
हम्म, बिल्कुल सही बताया आपने जी।
तो देखिए, कश्मीरी सेब स्वाद में क्या है?
हाँ हाँ, उसका स्वाद कैसा होता है, जैसे आपने देख बताया मीठा, उत्तर जानेंगे देखेंगे बच्चे, आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं दोस्तों।
मीठा है जी, मीठा।
मीठा जो बिल्कुल सूट करता है, यानी कड़वा और मीठा, उस हिसाब से आपको अंदाज लगाने के लिए आसान हो करके भी बिल्कुल सही बताया सर आपने, मीठा जो स्वाद कश्मीरी सेब का है।
और मीठा।
अगला प्रश्न देखेंगे सर।
मछली ने दिखाया पीठ की पट्टियां, मछली ने दिखाया पीठ की पट्टियां, भैंस ने दिखाया क्या?
जी हाँ सर, जैसे प्रश्न पूछ रहे हैं यहाँ पर, प्रश्न पूछते ही आपने पता लगाया होगा कि यह प्रश्न है दुनिया में पहला मकान पाठ से।
जी।
तो देखिए कैसे पाठ के अंदर से इस विचार को लेकर यहाँ दो विचारों को डाला गया है। मछली ने दिखाया पीठ की पट्टियां, आदिवासी दोस्तों को बताता है ना जब मकान कैसे बनाया जाए, वो अपनी पीठ की पट्टियों को दिखाकर बताता है कि छत कैसे सजाया जाता है। तो भैंस क्या करता है, तो भैंस क्या दिखाता है, भैंस अपने पास पड़े क्या है, उत्तर क्या है दोस्तों, सही फरमाया आपने, सही बताया आपने।
सही है।
भैंस क्या करता है, अपने भैंसे का पंजर दिखाता है कि उन लकड़ियों को कैसे सजाना है करके। तो इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं।
कर्नाटक के पश्चिम में सह्याद्री, कर्नाटक के दक्षिण में डैश।
जी, ये कर्नाटक संपदा पाठ से जुड़ा हुआ प्रश्न है सर जी।
जैसे
ये यहाँ पे कर्नाटक की प्राकृतिक सुषमा का वर्णन जहाँ किया गया है तो वहाँ इसका परिचय यानी जिक्र किया गया है। कर्नाटक के पश्चिम में क्या है, सह्याद्री पर्वत है।
जी,
कर्नाटक के पश्चिम में सह्याद्री पर्वत है। तो कर्नाटक के दक्षिण में क्या है, कर्नाटक के दक्षिण में बहुत ही सुंदर, यानी आपने पहचाना मेरे ख्याल से, नीलगिरी की सुंदर पर्वतावलियां हैं, है ना।
पर्वतमाला है।
कर्नाटक के दक्षिण में नीलगिरी की बहुत ही सुंदर पर्वतावलियां हैं, यह उसका सही जवाब होगा।
जसुमति यशोदा, बलभद्र डैश, ये शूरश्याम।
जी हाँ हाँ, बिल्कुल सही बताया सर। ये सूर शाम कविता से जुड़ा हुआ यह प्रश्न है। जसुमती करके किसे कहा गया है? सूरदास कहते जसुमती शब्द का प्रयोग यशोदा के लिए प्रयोग करते हैं, और बलभद्र नाम कहते ही आपने पहचाना होगा, बिल्कुल सही, आपने सही बताया, बलभद्र और कोई नहीं, वह बलराम है।
राम।
चलिए हम अगले मेन की तरफ अग्रसर होते हैं दोस्तों।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए।
जी
इसका पहला प्रश्न है, भारत माँ अमरों की जननी क्यों कहलाती है?
पढ़िए। जी सही प्रश्न पूछा आपने। ये जो प्रश्न है ये मातृभूमि कविता से जुड़ा हुआ प्रश्न है। तो यहाँ पे शुरुआत की पंक्तियों में कवि कहता है कि भारत माँ को अमरों की जननी का नाम देता है कवि। ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि भारत की इस मिट्टी में अनेक महापुरुषों का जन्म हुआ है। तो हम उत्तर देखेंगे दोस्तों, भारत की धरती में गांधी, बुद्ध, राम जैसे महापुरुषों का जन्म हुआ है। ऐसे अमर पुरुषों को जन्म देने वाली माँ जो है वह अमरों की जननी करके कवि क्या करता है, कवि भारत माँ की गुणगान करता है।
सर यहाँ पर हाईलाइट्स किया गया ना सर, पूर्ण वाक्य में लिखना है या उतना गांधी, बुद्ध और राम लिखने पर चलेगा?
हाँ। हाँ, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। तो यहाँ पर अक्सर क्या करते हैं, मैंने कुछ बच्चों को देखा है one word answer one word answer करके दिमाग में रख लेते, वन वर्ड ही लिख देते हैं, जो बिल्कुल गलत बात है।
जी
आपको ऊपर का स्टेम देखना चाहिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। तो इसलिए एक एक वाक्य में लिखना होगा।
जी
हमने इसलिए कलर से, अलग कलर से हाईलाइट हाईलाइट इसलिए किया कि ताकि कभी कभार आप क्या करें, उन विचारों को अगर आप प्रश्न से रेखांकित करेंगे तो क्या करेगा, एक परीक्षक का नज़र क्या करेगा, सीधा वहीं पे चला जाएगा। तो आपके जो वो छोटी मोटी गलतियां छिप जाएंगे, तो सीधे उत्तर पर जैसे ही जाएगा तो क्या करेगा, एक पूरा अंक दे सकता है।
जी। कवि तुलसी के अनुसार संत को कैसे होना चाहिए?
जी बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न है। तुलसी के दोहे से है। कवि तुलसीदास जी के अनुसार एक संत का स्वभाव कैसे होना चाहिए या संत को कैसे होना चाहिए, तुलसीदास जी वहाँ पे बताते, तुलसीदास जी के अनुसार संत को हंस पक्षी के समान होना चाहिए। आप उत्तर ऐसे भी लिख सकते हैं, या हंस पक्षी के समान एक संत को अच्छाई को लेकर बुराई को छोड़ देना चाहिए। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, मगर इसका उत्तर आपको एक वाक्य में देना जरूरी है सर।
एक वाक्य में लिख देना चाहिए। रामेश्वरम किस कारण प्रसिद्ध है?
देखिए प्रश्न ही बता देता है आपको, रामेश्वरम एक ही कारण के लिए प्रसिद्ध है, वह वह है क्या है दोस्तों, शिव मंदिर के, शिव मंदिर के कारण प्रसिद्ध है।
शिव मंदिर के
तो उत्तर होगा दोस्तों, रामेश्वरम शिव मंदिर के कारण प्रसिद्ध है सर।
जो, तो उसमें हम बता सकते हैं राम प्लस ईश्वर, रामेश्वर।
हाँ जी, वहीं वहीं पे सुराग है, वहीं पे सुराग है, आपको क्लू मिल गया होगा शायद, रामेश्वरम मंदिर के कारण प्रसिद्ध है।
देखिए ईश्वर यानी कि शिव मंदिर, देखिए मिल गया। ओके सर।
ठीक है सर।
मकान बनाने के बारे में दोस्तों ने किन से पूछताछ की?
जी, यह जो प्रश्न है दुनिया में पहला मकान, पहला मकान पाठ से जुड़ा हुआ यह प्रश्न है।
पहला मकान, अच्छा, डॉक्टर विजय गुप्ता जी द्वारा लिखी गई।
जी बिल्कुल। तो वहाँ पे दोस्तों मकान बनाने के लिए दोनों आदिवासी दोस्त जाते हैं ना, किंद्रुल आलिम और किंचाल आलिम, वो किन से मिलते हैं, है ना, वो जानवरों से मिलते हैं। तो किन से करके पूछा गया है, प्रश्न को स्पष्ट तौर पर जान लीजिए, तो आपको उन जानवरों के नाम लिखने होंगे। तो मकान बनाने के बारे में दोस्तों ने हाथी, सांप, भैंस और मछली से पूछताछ की।
भैंस और मछली।
हाँ, यूं समझिए अगर एक जानवर का नाम अगर आप भूल भी गए तो चलेगा, कोई बात नहीं, कम से कम तीन जानवरों के नाम तो आपको लिखने होंगे दोस्तों।
सर जानवर के नाम लिखना ही पड़ेगा। अगर जानवरों से पूछताछ की, पशुओं से पूछताछ की, इस तरह से।
ठीक है, वो भी वो भी जो आपने जवाब बताया वो भी सही है, उस मायने से भी सही, सही है। अगर यहाँ पे प्रश्न अगर देखेंगे तो किन से, किन से माने जानवरों से, ठीक है, वो अगर वो जानवरों के नाम अगर आप स्पष्ट कर देंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, तो आप प्रश्न का उत्तर वैसे भी दे सकते हैं दोस्तों।
अच्छा अच्छा जी सर।
जी, अभी दो अंक के प्रश्न यहाँ से शुरू हो जाते हैं। गद्य, पद्य और पूरक वाचन से जुड़े हुए आठ प्रश्न होंगे दोस्तों। पहला प्रश्न है, जैनुल आबदीन के व्यक्तित्व का परिचय दीजिए। तो सर जी इसका जवाब होगा,
देखिए ये मेरा बचपन, यानी कि जैनुलाब्दीन जो हम कहेंगे अब्दुल कलाम जी के बारे में बताया गया है।
हाँ
जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम के पिता थे।
ओके
सबसे पहले हम इस जब हम इस पाठ के बारे में समझेंगे, सोचेंगे या प्रश्न के बारे में, ये बहुत बढ़िया प्रश्न है। इसे छात्र हमें पहले जैनुलाब्दीन कौन है, यहाँ पर दिक्कत है, जलालुद्दीन भी आ जाता है ना सर, तो छात्रों में थोड़ा ये दिक्कत हो जाता है नाम के बारे में।
जी, नाम के ऐसे बारे में
जलालुद्दीन, कुछ छात्र ऐसा भी लिखते देते हैं कि जलालुद्दीन ही अब्दुल कलाम जी के पिता है, ऐसा भी मैंने बहुत सारे छात्रों जो गलतियां करते हैं।
हम्म
तो देखिए बच्चों, आप गलती ना कीजिए। यहाँ पर पूछा गया है जैनुलाब्दीन, आप याद रखना चाहिए जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम जी के पिता थे।
जी,
और इनका नाम सुनते ही हमें आता है आडंबरहीन व्यक्ति थे, ऐशो आराम वाले जीवन से ये दूर रहा करते थे और बुद्धिमान थे, उनमें उदारता की सच्ची भावना थी, सभी तरह के अनावश्यक ऐशो आराम वाली चीज़ों से दूर रहा करते थे। इस तरह से इस इस प्रश्न का छात्र उत्तर लिख सकते हैं सर जी।
उत्तर दिया जा सकता है।
जी हाँ
सर आपने बिल्कुल सही बताया। जैनुल आबदीन साहब का जो परिचय अक्सर दोस्तों आपको ध्यान देना होगा। पाठ में ऐसे चंद चार ऐसे चरित्र है जो अब्दुल कलाम के जीवन को बहुत ही प्रभावित करने वाले वहाँ पे पात्र है, चाहे वो जैनुल आबदीन का हो, जलालुद्दीन का हो, शमसुद्दीन का हो और उनके बचपन के साथियों के बारे में हो। तो आपको ध्यान देना होगा इन चरित्रों पर। ऐसे प्रश्न पूछे जाते परीक्षा में दो या तीन अंक के लिए।
जी तो अगला प्रश्न देखेंगे गुरुजी, परसाई जी ने मंत्री को क्या समझाया?
सर सर प्रश्न पढ़ते ही आप खुशी के मारे बोले, ये आपके बहुत ही बच्चों के लिए बहुत ही पसंदीदा लेसन है, ईमानदारों के सम्मेलन में पाठ से।
हास्य व्यंग्य से।
जी जी, हरिशंकर परसाई जी द्वारा लिखित ईमानदारों के सम्मेलन में एक व्यंग्य रचना से यह प्रश्न लिया गया है। परसाई जी वहां पे मंत्री को समझाते हैं दूसरे दिन, है ना।
जी
परसाई जी समझाते हैं कि परसाई जी ने मंत्री को समझाया कि यह ईमानदारों का सम्मेलन है, पुलिस द्वारा ईमानदारों की तलाशी करवाना बड़ी अशोभनीय बात होगी, ऐसा हरगिज मत कीजिए। ऐसे सम्मेलनों में अक्सर ऐसी थोड़ी गड़बड़ी हो ही जाती है करके वहाँ पे क्या करते हैं, परसाई जी मंत्री जी को समझाते हैं। आप उस डायलॉग को ज्यों का त्यों भी लिख सकते हैं, ऐसे आप इनडायरेक्ट स्पीच में भी आप वा, इन वाक्यों का प्रयोग करके आप अपने शब्द में इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं सर।
जी गुरुजी, इस संदर्भ में आपको एक बात पूछना चाहता हूँ गुरुजी।
जी।
मुझे बहुत सारे छात्रों ने मुझे फ़ोन किया, सभी हमारे कर्नाटक राज्य के सभी जगह, सभी जिलों से, जिला से उन्होंने फ़ोन करके मुझे कहा, सर जी हम आउट ऑफ आउट अंक पाना चाहते हैं, हम क्या करना चाहिए, कैसी पढ़ाई करना चाहिए, कैसा लिखना चाहिए।
हम्म। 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 जी।
अगर और उनके उनके मन में दिक्कत है कि वे सोचते हैं अगर कुछ ग्रामर मिस्टेक हो तो फुल पूरा मार्क्स काट कट जाएगा, या ऐसा सोचते हैं छात्र।
जी।
उसके बारे में आप थोड़ा बताइए।
जी बिल्कुल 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 अस्सी के अस्सी अंक आप प्राप्त कर सकते हैं हिंदी में।
कुछ लोग जी
हिंदी एक बहुत ही सरल सुंदर भाषा है दोस्तों। आ, जैसे प्रश्न होते हैं एक या दो अंक के अंतर्गत संजय जी, मैं देखता हूं अक्सर आपके अंक नहीं काटेंगे। व्याकरण रचना के लिए, व्याकरण के दोष के लिए, वाक्य रचना के या वाक्य दोष के लिए एक या दो अंक के अंतर्गत आपके अंक काटे नहीं जाते। जहाँ पे आ, पूरा जो ये है, मतलब पूरे जो कंटेंट, जो जानकारी जो अगर बच्चा जानता है, उन विचारों को पाठ्य या पाठ्यक्रम से संबंधित जो विचार अगर छात्र जानता है, तो अगर उसको पूरी जानकारी तो वहाँ पे पूरे अंश, पूरे अंक आपको प्रदान किए जाएंगे, पूरे अंक प्रदान किए जाएंगे, वहाँ पे आपके अंक नहीं काटे जाएंगे। खास तौर पर तीन या चार अंक के बड़े बड़े प्रश्न होते हैं, वहाँ पर वाक्य रचना के लिए, व्याकरण दोष के लिए आपके अंक काटे जा सकते हैं। एक या दो अंक के जो, जो प्रश्न जो होते हैं, वहाँ पे अगर आप विषय के बारे में अगर आपकी जानकारी है तो आपको पूरी तरह से अंक प्रदान किए जाते हैं। तो खास तौर पर जैसे मैंने अभी बताया, तो आपको ज़्यादा जोर देना होगा। जो बड़े बड़े जो उत्तर आप जो लिखते हैं तो उनको खास तौर पर लिख कर प्रैक्टिस करना होगा, तालीम करनी होगी आपको। मैं, मैं अक्सर देखता हूँ बच्चे हिंदी बात करने में खुश हो जाते हैं, पढ़ने के लिए भी तैयार है, उत्तरों को आप रट कर सुना देते हैं, मगर जब लिखने की बात आती है तो आप पीछे हटते हैं। तो इसलिए मैं, मेरा आपसे एक सलाह है, एक मशवरा है दोस्तों, इसमें मैं सुझाव देना चाहता हूँ, आप जितना हो सकता है उन उत्तरों को लिख कर अगर आप तालीम करेंगे, अच्छी तरह से प्रस्तुतिकरण करेंगे, तो बिल्कुल आपको पूरे के पूरे अंक मिल जाएंगे, तो आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों।
दोस्तों, आपने मुझे एसएमएस भेजा था, उसके साथ साथ फ़ोन भी फ़ोन पर भी पूछा था, आप लोगों को अस्सी अंक लेने के लिए क्या करना चाहिए। महेश सर जी ने बहुत अच्छी तरह से उन्होंने उदाहरण के साथ आपको बताया है।
आ, तो आगे के प्रश्न के बारे में जाएंगे। कविता में भारत माँ का स्वरूप कैसे सुशोभित है?
जी, यह मातृभूमि कविता से जुड़ा हुआ यह प्रश्न है।
कविता
तो ध्यान देना होगा कि यहाँ भारत माँ का स्वरूप पूछा गया है, मातृभूमि का स्वरूप नहीं। भारत माँ का स्वरूप यानी भारत माँ का ही वर्णन करना है आपको। तो इसलिए आपको प्रश्न ठीक तरह से पढ़ना चाहिए दोस्तों। तो कविता में भारत माँ का सुंदर रूप चित्रित किया गया है। भारत माँ के एक हाथ में पताका है जो न्याय का प्रतीक है। भारत माँ के दूसरे हाथ में जो दीप है वो ज्ञान का प्रतीक है।
जी।
तो जिस प्रकार भारत माँ का वर्णन, स्वरूप का वर्णन किया गया है, तो उन्हीं विचारों को आपको प्रस्तुत करना होगा। अगर प्रकृति सौंदर्य की बात करते तो प्रकृति सौंदर्य की बात कीजिए। भारत माँ के स्वरूप के बारे में लिखने के लिए कहा गया है तो भारत माँ का स्वरूप आपको बताना होगा।
जी गुरुजी, प्रश्न को पहले समझना चाहिए, एक बार या दो बार पढ़ना चाहिए, पढ़ने के बाद प्रश्न उसका जवाब देना चाहिए, तब वो आसानी से लिख सकते छात्र।
हम्म, बिल्कुल उसका जी जी सर।
जी, आगे का प्रश्न देखेंगे। बलराम के प्रति कृष्ण की शिकायतें क्या है?
जी, ये बहुत ही आपके लिए बहुत ही पसंदीदा पसंदीदा कविता है। वह है सूर शाम से है जुड़ा हुआ यह प्रश्न है। बलराम के प्रति कृष्ण की शिकायत है ना। उस कविता भर में बलराम के बारे में ही कृष्ण शिकायत शिकायतें करता है। तो उत्तर देखेंगे दोस्तों। तो भाई बलराम उसे बहुत चिढ़ाता है। किसे? बालकृष्ण से बहुत चिढ़ाता, कृष्ण को बहुत चिढ़ाता है। वह कहता है कि यशोदा ने उसे जन्म नहीं दिया है, बल्कि उसे बाजार से मोल लिया गया है।
बोलिए।
बलराम का ये भी चिढ़ाना है कि नंद और यशोदा तो दिखते गोरे हैं और कृष्ण का शरीर क्यों काला है करके वो इसे बार बार चिढ़ाता है।
अच्छा,
और ग्वाल बालों के सामने वो उसकी मजाक उड़ाता है, दिल लगी करता है। तो बहुत ही एक सुंदर कविता है। उस सुंदर कविता में जुड़े हुए ये दो भाग है। वहाँ पे एक तरफ बलराम बलराम के प्रति शिकायतें आपको दिखाई देगी और दूसरा है यशोदा उसको तसल्ली देती है कृष्ण को। यहाँ पर कृष्ण क्या क्या शिकायतें करता है, यह इस यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको इस पर ध्यान देना होगा दोस्तों।
कृष्ण की बाल लीला के बारे में, बाल लीला का वर्णन इसमें किया दिया गया।
जी जी जी, दिया गया, सूरदास करते हैं।
अच्छा,
जी जी। अग मैं पढ़ूं?
और अगला प्रश्न, लेखक के सम्मेलन में भाग लेने का कारण क्या था?
जी, और एक और एक बार यह प्रश्न दोहराया गया है कि और एक बार यानी उसी पार्ट से और एक प्रश्न आया है ईमानदारों के सम्मेलन में, है ना। ईमानदारों के सम्मेलन में हरि हरिशंकर परसाई जी को बुलाया जाता है, तो सम्मेलन में उनके भाग लेने का कारण क्या था? यहाँ दो कारण हैं। उत्तर देखेंगे हम दोस्तों। लेखक सम्मेलन में ईमानदारों के सम्मेलन का उद्घाटन करने गए थे, है ना, उन्हें मुख्य अतिथि के तौर पर बुलाया गया था, तो सम्मेलन का उद्घाटन करने गए थे।
करने जाए
साथ ही वे दूसरे दर्जे में जाकर पहले दर्जे का किराया लेना चाहते थे। इस प्रकार वे 150 रुपये बचाना चाहते थे। यहाँ उनके उद्देश्य दो है, एक तो सम्मेलन का उद्घाटन किया भाई, दूसरा है पैसे मिल जाएंगे आसानी से करके, इस उद्देश्य से लेखक सम्मेलन में भाग लेने के लिए गए थे।
करना है
तो यह उसका उत्तर है।
सर। आ, एक एक ही पार्ट में दो अंक के लिए दो प्रश्न आ सकते हैं क्या सर?
जी सर, जैसे हाल ही में जो जब प्रश्न पत्र का प्रारूप बना, जो थीम बेस्ड क्वेश्चन पेपर बनाया जाएगा, थीम यानी गद्य के लिए इतने अंक नियुक्त किए गए हैं, यानी पूरे 11 पाठ है सर, 11 पाठ के अंतर्गत 32 अंकों के लिए प्रश्न पूछे जाते हैं।
जी हाँ, अच्छा।
इसका मतलब ये नहीं कि भाई एक ही पार्ट से लो, एक पार्ट को छोड़ दो, ऐसा नहीं है। ये प्रशासनिक की आज़ादी है कि हर पार्ट और हर पद्य के के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, मगर क्या है, it is a theme based question paper setting करके कहा जाता है। तो गद्य के लिए निर्धारित अंक 32 अंक है, तो हो सकता है ऐसे एक पार्ट में से दो प्रश्न पूछे जा सकते हैं सर।
जी गुरुजी, आगे का प्रश्न देखेंगे।
बाल शक्ति की टोली ने गांव का उद्धार कैसे किया, है ना सर?
और एक बार कहिए
बाल शक्ति की टोली ने गांव का उद्धार कैसे किया, यह प्रश्न है। उत्तर देखेंगे संजय जी।
जी। देखिए, बाल शक्ति की टोली ने सबसे पहले गांव की सफाई की, गांव के गड्ढे को मिट्टी से डांपा, गांव में कूड़ा कचरा डालने के लिए एक निश्चित जगह बनाया, गांव को हरा भरा रखने के लिए पेड़ पौधे लगाए।
अच्छा जी, बहुत बढ़िया।
इस प्रकार बाल शक्ति की टोली ने गांव का उद्धार किया। तो देखिए इस गुरुजी, हम इसे देखते ही ये बाल शक्ति के संबंधित प्रश्न है।
हम्म
जो बाल शक्ति एक, एक एकत्र होकर दोनों सभी दोस्तों ने मिलकर जो उस गांव के उद्धार करने के लिए जो क्या-क्या काम किया जाता है, यहाँ पर उसके बारे में जिक्र किया गया है गुरुजी।
जी बिल्कुल, जैसे आपने कहा बिल्कुल सही सर। कई सारे अंश आपने बताए इसमें, तो छात्र आप दो या तीन अंशों का ग्रहण कर सकते हैं। दो या तीन वाक्यों में बाल शक्ति की टोली ने क्या क्या किया, काम किया, आप उसे आप उत्तर में प्रस्तुत कर सकते हैं दोस्तों। अगले प्रश्न की तरफ जाएंगे सर जी।
जी।
तो प्रश्न है, सौरमंडल में शनि का स्थान क्या है, है ना? ये प्रश्न दुविधाजनक है, सोचिए एक बार ध्यान देना होगा आपको। सौरमंडल में शनि का स्थान क्या है करके, तो इसका उत्तर होगा संजय जी।
जी जी, शनि सौरमंडल का दूसरा बड़ा ग्रह है। सौरमंडल में बृहस्पति के बाद शनि ग्रह का कक्ष है।
जी, तो आपने गौर किया दोस्तों, यहाँ पे यहाँ दो बातें हैं। एक है साइज में शनि दूसरा बड़ा ग्रह है, शनि से भी बड़ा बृहस्पति है, तो इसलिए एक स्थान तो उसका क्या हो गया, मोटे पर मोटेपन के तौर पर दूसरा बड़ा ग्रह है।
बृहस्पति
और एक बात है, जैसे आप आकाश के कक्ष में अगर आप देखेंगे तो बृहस्पति के बाद शनि ग्रह का कक्ष है।
कक्ष है।
तो इस बात का ध्यान देखना होगा कि एक वाक्य का प्रश्न नहीं, यहाँ पे दो अंश हैं, ये दो अंक के लिए है। अक्सर जो ये प्रश्न जो होते हैं, पूरक वाचन के अंतर्गत जो प्रश्न पूछे जाता है, तो क्वेश्चन नंबर 23 जो है वो शनि पाठ के अंतर्गत ही पूछा जाता है।
विकल्प,
वहाँ पे वहाँ पे दो प्रश्न पूछे जाएंगे और एक विकल्प होता है दोस्तों, जो आपको आसान लगे उस प्रश्न का आप चयन करके जवाब दे सकते हैं।
शनि का उपग्रह टाइटन के बारे में लिखिए, इस तरह से, और दूसरा विकल्प भी दिया जाता है।
जी जी, एक दूसरा प्रश्न देखिए, शनि का उपग्रह टाइटन के बारे में लिखिए। तो टाइटन शनि का बड़ा उपग्रह है, मतलब मैं यहाँ पे कह रहा हूं टाइटन शनि का बड़ा उपग्रह है। शनि के पास, शनि के साथ लगभग सत्रह उपग्रह है, उन सत्रह उपग्रहों में से टाइटन सबसे बड़ा है। उस हिसाब से यह वाक्य बनाया गया है, टाइटन शनि का बड़ा उपग्रह है, यह सौरमंडल का अत्यंत दिलचस्प उपग्रह है। दिलचस्प यानी इंटरेस्टिंग। शनि से संबंधित बहुत सी जानकारी हमें टाइटन से प्राप्त है और यह हमारे चंद्र से भी बड़ा है करके यह दो तीन वाक्य में लिखने लायक है, इसलिए मैंने तीन अंशों का ग्रहण करके इसे यहाँ पे उत्तर को मैंने प्रस्तुत किया है।
सर जी,
आप अपने हिसाब से इसका उत्तर दे सकते हैं।
सर जी आपने यहाँ पर दिया है शनि से संबंधित बहुत सी जानकारी हमें टाइटन से प्राप्त है, इसके बारे में थोड़ा बहुत
हम्म हम्म जी जी, क्योंकि शनि एक ऐसा ग्रह है जो सूर्य से अत्यंत दूर है, लगभग 150 करोड़ किलोमीटर की दूरी पर है। इसलिए शनि का जो तापमान जो है शून्य से नीचे 150 डिग्री, डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास रहता है। तो इसलिए अब तक आदमी को क्या है या किसी अंतरिक्ष यान को उस पर उतारना नामुमकिन वाली बात हो गई है। तो इसलिए क्या किया गया है, टाइटन पर अंतरिक्ष यान को उतार कर क्या किया गया है, वॉयेजर या उसके खोजबीन के दौरान क्या किया गया है, शनि से संबंधित बहुत सी जानकारी प्राप्त किया जा चुका है। इसलिए शनि से संबंधित बहुत सी जानकारी हमें टाइटन से प्राप्त है। सर
आगे देखेंगे। प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण में सलमा ने क्या कहा?
जी, यह है नागरिक के कर्तव्य से जुड़ा हुआ एक प्रश्न है जो सप्लीमेंट्री रीडिंग में आता है, पूरक वाचन के अंतर्गत आता है। दोस्तों, सलमा वहां कहते, बहुत ही बहुत ही सुंदर बात कहते हैं वो। सलमा कहते हैं कि प्रकृति हमारी माता है, इसलिए हमें प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करना हम सबका दायित्व है करके कहती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है करके कहती है।
जी।
तो इस बात को वहाँ पे बताना होगा कि बस दो वाक्य में आप इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। और एक विकल्प जानेंगे सर इसमें।
जी सर।
हाँ
झूठ का सहारा लेने से क्या-क्या सहना पड़ता है?
जी, ये सत्य की महिमा पाठ से है। तो झूठ का सहारा लेने से क्या क्या सहना पड़ता है, तो बहुत सारे कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है आपको। झूठ बोलने से अपमानित होना पड़ता है, हमारा व्यक्तित्व कुंठित होता है, आपके उन्नति के मार्ग बंद हो जाते हैं और झूठ बोलने वालों पर लोगों का विश्वास उठ जाता है।
बंद हो जाते हैं, विश्वास उड़ जाता है।
इसलिए आपको कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए दोस्तों। तो इस बात का ध्यान रखना होगा। ऐसे विकल्प दिए जाते हैं तो एक प्रश्न का उत्तर दिया तो काफ़ी है दोस्तों। तो अब तक हमने दो तीन वाक्यों के उत्तर लिखने के लिए जो आठ प्रश्न होते हैं उनका विचार विश्लेषण किया। अब जो है बहुत ही एक महत्वपूर्ण पायदान पर चढ़ते हैं हम, वह है तीन अंक के नौ प्रश्न होते हैं। चलिए उस ओर हम अग्रसर होते हैं दोस्तों।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन चार वाक्यों में लिखिए।
जी।
पहला प्रश्न है, गिल्लू के प्रति महादेवी वर्मा जी की ममता का वर्णन कीजिए।
जी, जैसे कहा अभी जो अभिव्यक्ति से जुड़े हुए प्रश्न शुरू हुए तो गिल्लू पाठ से है, महादेवी वर्मा जी का एक बहुत ही सुंदर संस्मरण है। ये पूरा जो पाठ है उन दोनों के बीच का जो संबंध और गिल्लू के क्रियाकलाप से जुड़ी हुई बातें इसमें हैं।
जी।
तो इसलिए दोस्तों आपने ध्यान दे ध्यान दिया होगा कि पिछले जो जितने भी बोर्ड के प्रश्न पत्र होंगे उसमें तीन या चार अंक के लिए अक्सर यह प्रश्न पूछा जा चुका है। तो ध्यान देते हैं गिल्लू के प्रति महादेवी वर्मा जी का संबंध कैसा था। तो लेखिका को पशु पक्षियों से प्रेम था, तो इसलिए उन्होंने कौवे से गिल्लू को बचाया। घर में पले कुत्ते और बिल्लियों से बचाने के लिए क्या किया, उन्होंने एक फूल के डलिया में, फूल रखने की एक डलिया में उसे क्या किया, एक झूला तैयार किया, उसे हमेशा प्यार से काजू और बिस्कुट आदि खिलाया। गिल्लू को थाली के पास बिठाकर उसे खाना खाना सिखाया और गिल्लू के अंतिम क्षण में यानी मरते समय उसे बचाने की वह पूरी तरह से कोशिश करती है। और गिल्लू की समाधि उसका बहुत ही प्रिय लता यानी सोनजूही की लता के नीचे गिल्लू की समाधि वह बनाती है। तो इस प्रकार बहुत ही एक इमोशनल प्रश्न है, इमोशनल बातें हैं यहाँ पे, भावपूर्ण बातें हैं दोस्तों। तो महादेवी वर्मा और गिल्लू का संबंध इस प्रकार एक बहुत ही प्यारा सा संबंध था। तो उस संबंध के बारे में एक प्रश्न है, आप अपने हिसाब से अपने शब्दों में बच्चे क्या कर सकते हैं, उत्तर दे सकते हैं दोस्तों।
लिख सक लिख सकते हैं सर। ये उत्तर देखते मुझे पता चलता है कि मुझे मालूम हो रहा है, क्योंकि अगर इस ममता का वर्णन को, इस उत्तर को छात्र अच्छी तरह से पढ़ेंगे, समझेंगे तो एक अंक के प्रश्न भी लिख सकते हैं इसमें।
ज़रूर ज़रूर, आपने बहुत बड़ी अच्छी बात कही। अगर इस पाठ से जुड़े हुए कोई एक या दो अंक के प्रश्न आएंगे तब भी आप इसे आसानी के साथ लिख सकते हैं दोस्तों।
तो अगला प्रश्न देखेंगे गुरुजी।
जी।
राजकिशोर के मानवीय व्यवहार का परिचय दीजिए।
हम्म, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। ये है बसंत की सच्चाई से, जी, एकांकी से जुड़ा हुआ ये प्रश्न है।
बसंत की सच्चाई। जी
उस एकांकी के बहुत प्रमुख चरित्रों में पंडित राजकिशोर एक बहुत बड़े चरित्र है। तो राजकिशोर के मानवीय व्यवहार का परिचय इसमें प्राप्त हम करेंगे। तो दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि पंडित राजकिशोर मजदूरों के अधिकारों के लिए लड़ने वाले नेता थे। वो एक मजदूरों के नेता थे ना, मजदूरों के लिए लड़ने वाले नेता थे। वो एक परोपकारी व्यक्ति थे। बसंत के स्वाभिमान और परिश्रम से वे प्रभावित होते हैं, है ना, इसीलिए उसको मदद करने की सहायता उद्देश्य से ही क्या करते हैं, उससे वे छलनी खरीदते हैं।
जी।
बसंत को मोटर दुर्घटना में घायल होने की बात से वे अत्यंत दुखी हो जाते हैं। तुरंत डॉक्टरों को लेकर उसकी सहायता के लिए दौड़ते हैं और अस्पताल पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस की व्यवस्था करते हैं।
जी बढ़िया।
तो इस प्रकार वे कहते हैं कि आपको अंत में लिखना होगा कि सच है, पंडित राजकिशोर सच्चे अर्थों में एक मानवीयता की मूर्ति थे। बच्चों आपको ध्यान रखना होगा, ऐसी सारी बातों का आप कहानी के ज़रिए या उन घटनाओं के ज़रिए आप प्रस्तुतिकरण कीजिए, अंत में आपको इसका उपसंहार लिखना होगा, by this way I can prove that he was a gentleman करके, है ना।
गुड, सही कहा,
इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पंडित राजकिशोर एक मानवीयता की मूर्ति थे करके। अगर आप उत्तर को लैंडिंग करेंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। खास तौर पर यहाँ पे संजय साहब ने क्या दिया है, मेन वर्ड्स को क्या किया है उन्होंने हाईलाइट करके लिखा है, तो उस बात पर आपको ध्यान देना होगा।
बहुत बड़ा सच
आपको भी पेंसिल से या पेन से क्या करना होगा, उसकी प्रधान बातों को क्या करना होगा, हाईलाइट करके अंडरलाइन करके प्रस्तुत करेंगे तो हमारी नज़र सीधा वहाँ पे जाएंगे।
हाईलाइट्स करना जी,
तो सारे विचारों को आपने कवर किया है करके आपके बारे में बहुत हमें हम खुश हो जाएंगे और हो सकता है कि पूरे के पूरे तीन अंक आप प्राप्त कर सकते हैं इसमें से।
अवश्य गुरुजी।
जी,
अगला प्रश्न।
अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। तो प्रश्न है दोस्तों, धीरज सक्सेना को बुद्धिमान रोबोट की जरूरत क्यों थी? ठीक है, इसका उत्तर होगा संजय जी।
ये रोबोट पार्ट से लिया गया है जी।
बिल्कुल
वर्षों से सक्सेना परिवार में साधुराम जैसे एक नौकर काम कर रहा था। अचानक चलती बस से गिरकर उसे चोट आ जाती है, इसलिए उसे अस्पताल में दाखिल हुआ। इससे सक्सेना परिवार की मुश्किलें बढ़ जाती हैं।
जी।
धीरज सक्सेना ने से परिवार का वालों का कष्ट न सहा गया, इसलिए वे धीरज सक्सेना ने घर के कामकाज के लिए और नाती पोतों का गृह कार्य कराने और अपने काम कंप्यूटर पर संभालने के लिए एक बुद्धिमान रोबोट रखने का निर्णय लिया है। देखिए, आप इस कहानी को दोस्तों, आप इस कहानी को अच्छी तरह से आप समझेंगे तो आपको अवश्य तीन अंक मिलने की संभावना हो सकती है। तो देखिए, सक्सेना परिवार में साधुराम जैसा नौकर काम कर रहा था, अचानक उसे बस से गिरकर चोट आ जाती है, इसलिए अस्पताल में दाखिल हो जाता है। घर में काम करने वाला कोई नहीं रहता है, तब क्या करे, क्योंकि उनका नाती पोतों का घर था। इस तरह से बच्चे लिखने पर उनको तीन अंक मिलने की संभावना है सर
जी सर, आपने सही बताया इस मामले में। तो कहानी को अच्छी तरह से जानना होगा, तभी आप ऐसे प्रश्नों का उत्तर आप अपने शब्दों में वर्णन या विवरण के रूप में दे सकते हैं दोस्तों।
जी।
अगला प्रश्न है, दक्षिणी शिखर चढ़ते समय बिचेंद्री के अनुभवों का विवरण दीजिए।
तो देखिए गुरुजी, दक्षिणी शिखर पर बचेंद्री पाल को अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। हवा की गति तेज हो गई थी। उस ऊंचाई पर तेज हवा के झोंके भूरे भूरे बर्फ के कणों को चारों तरफ उड़ा रहे थे, जिससे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। ढलान एकदम सीधी नीचे चली गई है। यहां देखकर उनकी सांसें मानो एकदम रुक गई। तब उन्होंने पाया कि थोड़ी दूर तक कोई ऊंची चढ़ाई नहीं है, तो उन्हें लगा कि सफलता बहुत नजदीक है।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। आपने बिचेंद्री के अनुभवों का अनुभवों को हमने हमारे सामने रख दिया आपने पढ़ने के ज़रिए। सर ने कितनी अच्छी तरह से सही उतार चढ़ाव के साथ उन उन विचारों को, उन भावनाओं को प्रकट किया। तो आपको ध्यान देना होगा दोस्तों, दक्षिणी शिखर पर चढ़ते समय बिचेंद्री के जो अनुभव थे उन अनुभवों को प्रकट किया गया अच्छी तरह से। आप अपने शब्दों में भी इसका उत्तर दे सकते हैं या इन विचारों को आप अपनाकर ज़रूर एक अच्छे उत्तर आप प्रस्तुत कर सकते हैं सर।
गुरुजी, इसे जो ये वाक्य के रूप में है इसे बुलेटिन पैड जैसे लिख सकते हैं क्या?
हाँ, आपने बिल्कुल एक अच्छी बात कही। अक्सर बच्चे ऐसे कोशिश करते हैं ऐसे समाज विज्ञान में या वे विज्ञान के अंतर्गत जब उत्तर लिखते हैं तो बुलेट पॉइंट्स के जरिए लिखते हैं, आधार बिंदुओं को बनाकर लिखते हैं। जहाँ तक कि भाषा का सवाल है दोस्तों, जहाँ पर आपको अभिव्यक्त करना है, विचारों को प्रकट करना है, वर्णन करना है, जहाँ विवरण देना है, वहाँ आपको पूरे वाक्यों में, पूरे अनुच्छेद में लिखना है। कई ऐसे पाठ है, इंटरनेट हो या शनि से जुड़ा हो पाठ हो या कर्नाटक संपदा हो, कुछ ऐसे पाठ आते हैं जहाँ पर कुछ ऐसे प्रश्नों का आपसे हम मांगते हैं, उत्तर मांगते हैं, तो जहाँ आप क्या कर सकते हैं, बुलेट पॉइंट्स के जरिए उत्तर लिख सकते हैं।
तो अगला प्रश्न देखेंगे गुरुजी।
जी,
ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में कर्नाटक की प्रगति का वर्णन कीजिए।
देखिए कर्नाटक संपदा से जुड़ा हुआ यह प्रश्न है। उत्तर देखेंगे दोस्तों, ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में कर्नाटक की प्रगति का वर्णन यहाँ पे बताया गया है। कुछ चंद बातें हैं, एक नया प्रश्न है, आप देख लीजिए एक बार। ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में कर्नाटक ने अपनी महत्तर उपलब्धियां प्राप्त की है। Sir C V Raman, sir M Visvesvaraya, sir C N R Rao, doctor Shakuntala Devi जैसे दिग्गजों ने और वैज्ञानिक तथा प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में नारायण मूर्ति ने अपनी महत्तर उपलब्धियों से कर्नाटक को विश्व पटल पर अंकित किया है। यहाँ प्रसिद्ध भारतीय विज्ञान संस्थान H M T, I T I, B H E L, B L जैसी बृहत संस्थाएं हैं। बेंगलुरु शिक्षा का ही नहीं बल्कि बड़े-बड़े उद्योग धंधों का भी केंद्र है। सिर्फ कर्नाटक की बात करें, पूरे कर्नाटक में ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में कर्नाटक ने कितनी तरक्की की है, कितनी प्रगति की है, तो पाठ के आधार पर ऐसे विचारों को आप क्या कर सकते हैं, प्रकट कर सकते हैं दोस्तों। तो अगले प्रश्न की ओर हम अग्रसर होते हैं। संजय जी, समय का सदुपयोग कैसे करना चाहिए, तो इसका उत्तर बताएंगे संजय जी।
जी जी अवश्य। समय अत्यंत अनमोल है।
जी।
समय का महत्व धन से भी ज़्यादा है।
जी।
समय ईश का दिया हुआ अनुपम धन है। ईश्वर ने बहुत सारे वरदान दिए हैं, उनमें से सर्वश्रेष्ठ एक अमूल्य अनुपम धन क्या है, वो समय है।
जी।
इसलिए हमें काम करने का जो अवसर प्राप्त है उसे व्यर्थ नहीं जाने देना चाहिए।
बिल्कुल।
सही समय पर सही काम कर जीवन को सफलता करना चाहिए। जो देखिए गुरुजी, हमारा जीवन ही समय पर निर्भर है।
जी। निर्भर है सर।
समय कभी नहीं रुकता है, समय के साथ साथ हम चलते रहना चाहिए।
जी। हाँ, ऐसे कहा जाता है ना सर, समय और समुंदर की लहरें किसी के इंतजार में खड़ी नहीं रहती थी, है ना जी।
खड़े नहीं जी जी बहुत अच्छा बढ़िया कहा आपने।
इसलिए समय का सदुपयोग कैसे करना चाहिए कविता के आधार पर दोस्तों, सियाराम शरण गुप्त जी की कविता है, उसका उस कविता के आधार पर क्या करना होगा, आपको इन अंशों को बताना होगा।
समय की पहचान।
ठीक है।
जी अगला प्रश्न, अभिनव मनुष्य कविता के द्वारा दिनकर जी क्या संदेश देना चाहते हैं?
बहुत ही एक सुंदर कविता है और बहुत ही कड़ा संदेश देने वाली एक कविता है कि अभिनव मनुष्य कविता के द्वारा दिनकर जी हमें क्या संदेश देना चाहते हैं। तो ऐसे प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं तीन अंक के लिए दोस्तों, ध्यान दीजिए। अभिनव मनुष्य इस कविता के द्वारा कवि यह संदेश देना चाहते हैं कि प्रकृति पर विजय प्राप्त करना मनुष्य की साधना है, पर मानव मानव के बीच में स्नेह का बांध बांधना मनुष्य मानव की सिद्धि है।
जी।
जो मानव दूसरे मानव से प्रेम का रिश्ता जोड़कर, है ना, आपस की दूरी को मिटाता है, वही मानव कहलाने का योग्य होगा। अंत में दिनकर जी यह भी संदेश देते हैं कि मानव की सही पहचान उसकी बुद्धि या तर्क नहीं, किंतु उसकी मानवीयता है करके एक बहुत ही अच्छी बात या सुंदर बात कहते हैं। तो इसलिए आपको ध्यान देना होगा दोस्तों, पेज नंबर 27 में कविता का आशय है, वहाँ नीचे से अगर ऊपर जाएंगे bottom to top fourth line में, वहाँ बहुत अच्छी बातें बताई गई हैं, वहाँ वहीं से ये पंक्तियाँ उठाई गई हैं। तो आप एक आप अच्छी एक अच्छी तरह से एक उत्तर अगर आप तैयार कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया प्रश्न प्रश्न का उत्तर बनेगा ये। तो इस मामले में मैं समझता हूँ आप अच्छी तरह से तैयारी करेंगे। तो इस प्रश्न के ऊपर ध्यान दीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि कविता का आधा अंश यह बात है जो कविता के द्वारा कवि संदेश देना चाहते हैं, तो उस पर आपको ध्यान देना होगा।
जी गुरुजी, बहुत बढ़िया कहा आपने। हाँ। अगला प्रश्न देखेंगे।
जी, अगला प्रश्न है दोहे का भावार्थ अपने शब्द में लिखे। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। तो दोहा इस प्रकार दिया गया है कि
मैं कहता मुखिया मुख सो चाहिए खान पान को एक, मुखिया मुख सो चाहिए खान पान को एक, पाले पोसे सकल अंग तुलसी सहित विवेक।
जी
इसका भावार्थ किस तरह से लिखना चाहिए गुरुजी बताइए।
जी बहुत ही बढ़िया सुंदर ढंग से आपने सुनाया सर ने। ठीक है, इस इसका भावार्थ प्रस्तुत करने का एक अंदाज है दोस्तों। आमतौर पर मैं ये कहता हूँ कि ऐसे हिंदी में स्लो लर्नर्स की बात मैं उनको नहीं कहूँगा, उनका उनको वो नाम नहीं दूंगा मैं, जो भाषा की तरफ ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाते, इसलिए आप हिंदी में थोड़े डल हुए, वरना अगर आप भाषा की ओर अगर आप ध्यान देंगे तो आसानी के साथ आप भी इसमें अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी भाषा की ओर अगर आप आप अपनी आस्था बढ़ाएंगे तो आसानी के साथ आप उस भाषा पर क्या करेंगे, काबिलियत पा सकते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले मैं समझता हूं दोस्तों, उस क, उस कवि के बारे में एक, एक दो पंक्तियों में कवि का पहचान आपको देना होगा। उसके बाद कवि का वो भावार्थ, उसमें निहित भावार्थ क्या है उस उसमें बताना होगा, और उसके अंत में क्या करना होगा, इस दोहे में निहित मूल्य जो है उसे आपको प्रस्तुतिकरण करना होगा। देखिए जैसे यहाँ पर सर ने आप प्रस्तुत कर रहे हैं, यहाँ पे प्रस्तुत दोहे को हिंदी साहित्य में भक्ति काल के राम भक्ति शाखा के श्रेष्ठ कवि तुलसीदास जी ने लिखा है।
जी।
अगर आप इतना लिख देंगे ना तो एक परीक्षक क्या सोचेगा, वाह इसे हिंदी साहित्य का ज्ञान है, उसमें श्रेष्ठ कवि राम भक्ति शाखा के सर्वश्रेष्ठ कवि तुलसीदास जी करके बता रहा है, तो ये बंदा बहुत कुछ जानता है करके आपके ऊपर क्या करेगा, क्या होगा, तो हमारा इज्जत क्या होगा, वो बढ़ जाएगा।
जी।
तो उसके बाद क्या करेंगे आप, कविता का जो निहित भावार्थ है, जो जैसे किताब में दिया गया है, आप उस पर प्रकाश डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे मुखिया को मुख के समान होना चाहिए। मुख यानी अवधि में मुंह, यानी मुख खाने खाने पीने के द्वारा शरीर के सभी अंगों का पालन पोषण बहुत ही विवेक के साथ करता है। ठीक इसी प्रकार एक मुखिया यानी एक राजा को अपनी सारी प्रजा का पालन पोषण बहुत ही विवेक के साथ करना चाहिए करके तुलसीदास जी एक बहुत ही बढ़िया संदेश इसमें देते हैं। तो दोस्तों आखिर में अंत में आपको एक संदेश प्रस्तुत करना है, तो उसे अगर आप बताएंगे इस कवि इस दोहे का जो विशेष, इस दोहे की जो विशेषता ये है कि प्रस्तुत दोहे में तुलसीदास जी तत्कालीन समाज को एक अच्छे राजा के लक्षणों के बारे में बताते या संदेश देते लिखना होगा, और आपका प्रभाव ऐसा असर रहेगा कि आगे के उत्तरों पर भी एक एक मूल्यमापक क्या करेगा, एक परीक्षक क्या करेगा, खुशी से अंक प्रदान करते चला जाएगा।
जी।
तो आप ऐसे प्रस्तुतिकरण भी कर सकते हैं। आमतौर पर जो हिंदी में जो डल है, यानी जो अच्छी तरह से प्रस्तुत नहीं कर पाते, मैं उनको एक बात कहना चाहता हूं संजय जी।
जी जी कीजिए।
ऊपर वहाँ आप देख पा रहे दोस्तों, मुखिया मुख सो चाहिए करके बताया गया है।
जी।
तो देखिए वहाँ पर आपको स्पेलिंग्स है, शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों को थोड़ा बहुत चेंजेस करके क्या क्या, क्या कर सकते हैं आप, आसानी से लिख सकते हैं।
अच्छा।
देखिए मुखिया मुख सो चाहिए, है ना, मुखिया को को लगाइए बीच में, मुख सो मुख के समान चाहिए होना चाहिए करके डालिए।
जी।
खान पान को एक, खान न के ऊपर एक ही मात्रा लगाइए, खाने पान को पीने बना दीजिए, खाने पीने का काम एक ही करता है करके लिख दीजिए।
पीने बहुत बहुत
आगे की पंक्तियों में देखें, पालई पोसई सकल अंग तुलसी सहित विवेक, यानी तुलसी शब्द को लीजिए, तुलसीदास कहते हैं, तुलसीदास कहते हैं सकल अंगों का शब्द देखिए आप पूरा शब्दों के नीचे एक या दो पेंसिल से लगा दीजिए अभी मार्क, किताब अपने हाथ में उठाइए दोस्तों।
बहुत बढ़िया।
तो सकल अंगों का यानी शरीर के सभी अंगों का पालई पोसई पालन पोषण करने का काम विवेक सहित करता है करके आप लिख सकते हैं। कई ऐसे छात्रों को मैंने देखा है संजय जी, अक्सर बच्चों को ये बहुत ही मुश्किल है भाई, इसे मैं नहीं लिखूंगा, मुझे नहीं लिखना है करके छोड़ देते हैं।
जी जी।
अगर आप थोड़ा सावधानी बरतेंगे, थोड़ा ध्यान देंगे, तो आमतौर पर आपको दिक्कतें होती है वर्तनी लिखने के लिए, स्पेलिंग्स लिखने के लिए।
जी जी।
वहाँ पे वर्तनी दिए गए हैं, वहाँ पे शब्द है, उन शब्दों के सहारे उनको थोड़ा बहुत आगे पीछे करके एक छोटे से वाक्य बनाने की कोशिश करेंगे दोस्तों, आप आसानी से तीन में से दो अंक कम से कम पा सकते हैं।
जी। कम है। दोस्तों, आप महेश सर जी ने बहुत अच्छी तरह से, जब आपको इस तरीके से प्रसंग, भावार्थ, विशेषता ये नहीं लिखने हो-, होता है समझिएगा, तो भी आप किस आसानी से हम इसका भावार्थ लिख सकते हैं। महेश सर ने बहुत बढ़िया आपके सामने प्रस्तुत किया है। आप याद कीजिए, वैसा ही लिखने के, ऐसा लिखने का कोशिश कीजिए, बहुत सा अंक मिलते हैं। लेकिन कुछ, आ, लिखने में कठिनाई हो ऐसे छात्र वो, वो दूसरा, आ, तरीका अपना सकते हैं।
अपना सकते हैं सर, ज़रूर अपना सकते हैं। आप अपने हिसाब से तैयारी करें, जैसे आपके अध्यापक ने आपको तैयार कराया है तो उसी हिसाब से आप लिख सकते हैं।
तैयार तैयार
दोस्तों, एक प्रस्तुत करने का एक तरीका हम बता रहे हैं, ठीक है।
हाँ जी,
और यही नहीं सर ऐसे ही लिखना, ऐसे ही लिख, ऐसे, ऐसी बात नहीं है।
ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे कुछ ऐसे नहीं है।
तो आप अपने हिसाब से उसे प्रस्तुत कर सकते हैं। खास तौर पर ध्यान देना होगा, यहाँ दोहे में जो निहित मूल्य जो है, संदेश जो है, उसे आपको समझना ज़रूरी है ज़िंदगी में। तो इसलिए उस, उस मूल्य का अंश भी आपको क्या करना है, अंत में प्रकट करना है।
प्रकट। अच्छा सर,
ठीक है सर, हम अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं।
गद्यांश का अनुवाद Kannada या अंग्रेजी में कीजिए।
जी।
तो देखिए, बचपन में मेरे तीन अच्छे दोस्त थे, रामानंद शास्त्री, अरविंद और शिवप्रकाश। ये तीनों ब्राह्मण परिवारों से थे। रामानंद शास्त्री तो रामेश्वर मंदिर के सबसे बड़े पुजारी पक्षी लक्ष्मण शास्त्री का बेटा था।
जी।
तो इसका Kannada या अंग्रेजी में किस तरह से लिखा जाता है, आप बताइए गुरुजी।
जी। तो इसके अंतर्गत दोस्तों ऐसे अनुवाद के लिए एक प्रश्न जो आता है, जो क्वेश्चन नंबर 32 जो है वो अनुवाद के लिए होता है अक्सर प्रश्न। तो आपको भी क्या करना है, आप अपनी भाषा में कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप क-, Kannada में ही लिखना चाहिए या अंग्रेजी में लिखना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। आमतौर पर English medium के छात्र क्या करेंगे, वे अंग्रेजी में लिखने की कोशिश कर सकते हैं और वे भी Kannada में भी लिख सकते हैं सर जी, ऐसी बात नहीं है।
जी जी
तो मैं एक स-, सुझाव या सलाह मशवरा आपको देना चाहता हूँ। हिंदी और Kannada के जो वाक्य रचना के जो स्टाइल जो है, अंदाज जो है, बिल्कुल एक जैसा है। तो इसलिए Kannada में आपको करना आसान होगा। बचपन में मेरे तीन दोस्त अच्छे दोस्त थे। ಬಾಲ್ಯದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಮೂವರು ಒಳ್ಳೆಯ ಗೆಳೆಯರು ಇದ್ದರು ಅಥವಾ ಸ್ನೇಹಿತರು ಇದ್ದರು। रमानंद शास्त्री, अरविंदन और शिवप्रकाश करके वहाँ पे देखा, रमानंद शास्त्री, अरविंदन ಮತ್ತು ಶಿವಪ್ರಕಾಶ್ ಈ ಮೂವರು ಬ್ರಾಹ್ಮಣರಾಗಿ, ಈ ಮೂವರು ಬ್ರಾಹ್ಮಣರಾಗಿದ್ದರು। ये तीनों ब्राह्मण परिवार से थे। यहाँ इसका मतलब नहीं कि वर्ड टू वर्ड करें, मक्की का मक्की नहीं करना है हमें, उसका भावानुवाद कर, भावानुवाद करना है दोस्तों।
जी जी भवानवर
ಈ ಮೂವರು ಬ್ರಾಹ್ಮಣರಾಗಿದ್ದರು. ರಾಮಾನಂದ ಶಾಸ್ತ್ರಿ ರಾಮೇಶ್ವರಂ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಪ್ರಧಾನ ಅರ್ಚಕರಾದ ಪಕ್ಷಿ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಶಾಸ್ತ್ರಿಗಳ ಮಗನಾಗಿದ್ದ ಅಂತಂತ ಬರಿಬಹುದು ಸ್ನೇಹಿತರೆ.
मगनागे
ಈ ರೀತಿಯಾಗಿ Kannada ದಲ್ಲಿ ಅದರ ಭಾವಾನುವಾದವಾಗಬೇಕು, ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಅದೇ ಶಬ್ದಗಳೇ ಬರಬೇಕು ಅಂತಂತಿಲ್ಲ, ಅದರ ಸುಂದರವಾದಂಥ ಭಾವಾನುವಾದ ನೀವು ಇದನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು. तो ठीक है, इसे अंग्रेजी में देखेंगे दोस्तों।
So I had three good friends in my childhood, Ramanand Shastri, Aravindan and Shivaprakash. All were from Brahmin families. Ramanand Shastri was the son of the eldest priest of Rameshwaram temple, Shri Pakshi Lakshman Shastri. तो इस प्रकार आप अंग्रेजी में भी इसका उत्तर दे सकते हैं या Kannada में दे सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखना होगा दोस्तों, आप किसी एक भाषा में इसका अनुवाद करना होगा।
हाँ,
कुछ ऐसे नटखट छात्र होते हैं, तो मेरे पास एक ताकत है, मैं दोनों भाषा में लिख लूँगा, जिसका चयन करना चाहिए आप कर सकते हैं करके।
चयन।
नहीं, ऐसी गलतियां मत कीजिए, तो एक ही भाषा में इसका अनुवाद कीजिएगा दोस्तों। ठीक है
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पांच छह वाक्यों में लिखिए।
जी।
अब आ गए चार अंक के प्रश्न,
इंटरनेट आधुनिक जीवन शैली का एक महत्वपूर्ण अंग बन गया है, है ना। कथन तो वही बताते हैं, कैसे स्पष्ट कीजिए करके। और इसका एक विकल्प भी होता है, विकल्प का प्रश्न हम आगे प्रस्तुत करेंगे दोस्तों। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंटरनेट क्रांति पाठ से जुड़ा हुआ है। हमारी जीवन शैली का एक महत्वपूर्ण अंग कैसे बना है, यहाँ कुछ चंद अंश दिए गए हैं दोस्तों। इंसान के लिए खान पान जितना ज़रूरी है, आज इंटरनेट भी उतना ही आवश्यक हो गया है।
उतना ही
इंटरनेट द्वारा हम घर बैठे बैठे खरीदारी कर सकते हैं, कोई भी बिल भर सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा दुनिया के किसी भी जगह हम पैसे भेज सकते हैं। पल भर में कोई भी विचार, स्थिर चित्र, वीडियो चित्र दुनिया के किसी भी कोने में भेज सकते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा क्या किया जा सकता है, विचार विनिमय कर सकते हैं। ई गवर्नेंस के द्वारा सरकार के सभी कामकाज का विवरण हम पा सकते हैं, यथावत पा सकते हैं। इस प्रकार इंटरनेट आधुनिक जीवन शैली का एक महत्वपूर्ण अंग बन गया है करके प्रस्तुतिकरण कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर हमने क्या किया है, कुछ चंद अंशों को, चंद बातों को हमने बताया है। इंटरनेट से जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण बातें, जो लाभ है, जिसका प्रस्तुतिकरण मुख्यांश के तौर पर आप प्रस्तुत कर सकते हैं सर।
कर सकते हैं जी।
वो एक विकल्प का और एक प्रश्न है इसी पाठ के अंतर्गत, विकल्प का प्रश्न देखेंगे तो एक प्रश्न है दोस्तों, सोशल नेटवर्किंग एक क्रांतिकारी खोज है, कैसे बताइए करके। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आजकल आप सोशल नेटवर्किंग के साथ जुड़े हुए रहते हैं, आपके एक पसंदीदा विषय है, मैं जानता हूं दोस्तों। ठीक है, सोशल नेटवर्किंग आज एक क्रांतिकारी आविष्कार है जिसने दुनिया भर के लोगों को एक जगह पर लाकर खड़ा कर दिया है। इसके कई साइट्स है दोस्तों, फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन ऐसे आदि।
जी
इन साइटों के कारण, ये महत्वपूर्ण बात है, आपको इसे लिखना होगा, इन साइटों के कारण देश विदेश के लोगों की रहन सहन, वेशभूषा, खान पान, संस्कृति, कला आदि का प्रभाव शीघ्रातिशीघ्र हमारे समाज पर पड़ रहा है।
जी,
तो इस प्रकार ये आपकी बहुत ही प्रिय विषय है, मैं जानता हूं आप इस प्रश्न को चयन करेंगे और आप बहुत कुछ लिखेंगे। वक्त की ओर आपको ध्यान देना होगा और उस हिसाब से पांच छह वाक्यों के अंतर्गत क्या करेंगे सर, इसे लिखना, इसे प्रस्तुतिकरण करना होगा।
ऐसे लिख
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कवितांश पूर्ण कीजिए। यहाँ पा रहे कवितांश है सर, इसका प्रस्तुतिकरण करेंगे।
देखिए, आप लोगों को पता है, आ, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। उसके संबंधित यहाँ पर एक कवितांश दिया गया है। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम, मत भागो तुम। तो दे देखिए, इसे दो बार तीन बार आप दोहराने से इस कविता का कंठस्थ भी हो जाता है।
जी,
इस तरह से चार अंक पा सकते हैं छात्र।
जी, इसका सुंदर ढंग से प्रस्तुतिकरण कीजिए दोस्तों। ये कविता कंठस्थ के लिए है, इसके लिए चार अंक नियुक्त किए गए हैं। इसका सुंदर प्रस्तुतिकरण आपको करना होगा। विराम चिन्हों का प्रयोग ठीक तरह से कीजिए और सुंदर अच्छी तरह से इसे प्रस्तुतिकरण कीजिए। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर हम अग्रसर होते हैं सर।
जी सर।
तो प्रश्न है
गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। तो गुरुजी, मैं एक छात्र बनते बन, बनकर इस इस गद्यांश को पढ़ता हूँ।
जी,
सम्राट अशोक चंद्रगुप्त मौर्य का पौत्र और बिंदुसार का पुत्र था। अशोक की उदारता और दया की भावना के कारण ही इतिहासकार उसका गुणगान करते नहीं थकते।
सही है
उसकी उदारता और दया केवल मानव जाति तक सीमित न थी, वरन वह तो प्राणी मात्र का संरक्षक और सेवक था। जाति, धर्म और देश की संकीर्णता को समाप्त कर उसने जीव मात्र के हित को अपने जीवन का लक्ष्य बनाया। सम्राट अशोक के महान आदर्श आज भी भारत में जीवित है और यहाँ के निवासियों को आत्मकल्याण, धार्मिक सहिष्णुता और विश्व बंधुत्व की प्रेरणा दे रही है। तो देखिए, सम्राट अशोक जी की जो उन्होंने उनका जो आदर्श था इस गद्यांश में दिया गया है।
जी, जी। जब कोई एक अपठित गद्यांश दी जाती है ना दोस्तों, आपको क्या करना है, दो या तीन बार उसे पढ़ लेना है अच्छी तरह से, चाहे समझ में आए या ना आए। कुछ बच्चे होते हैं समझ में नहीं आता है सर क्या करे करके, आपको तीन या चार बार पढ़ना है।
जी
भाई जब नई कोई किताब आती है, कोई पाठ पढ़ाना होता है या कोई कविता पढ़ानी होती है ना, तो हम खुद लोग टीचर पाँच छः बार उसे पढ़ लेते हैं, आपस में तैयारी कर लेते, उसके बाद ही हम आपके सामने आकर उस कविता या पाठ का प्रस्तुतिकरण करते हैं।
पढ़ना जी
तो इसलिए आपको ध्यान रखना होगा, पूरे गद्यांश को दो या तीन बार इसे आपको पढ़ लेना होगा।
अवश्य पढ़
आपके पास आवश्यक समय सही मात्रा में आपको दिया गया है, आधा घंटा बढ़ाया गया है तृतीय भाषा हिंदी के लिए, तो इसलिए डरने की कोई आवश्यकता नहीं है।
जी जी।
आराम से इसे पढ़ लीजिए और उसके बाद उन प्रश्नों को देख लीजिए। और दिमाग में आपको ये बात हटाना होगा कि पहले प्रश्न का उत्तर पहले वाक्य में होता है, ये गलत बात है।
नहीं, ऐसा नहीं होता कि उस उस गद्यांश में कहीं ना कहीं वो दिया हुआ रहता है, उसको आपको ढूंढना होगा, उसे समझना होगा। अगर आप समझेंगे तो आसानी के साथ उत्तर दे सकते हैं। चलिए मैं संजय जी को परखने जा रहा हूं। अशोक का गुणगान क्यों किया जाता है संजय जी?
क्योंकि अशोक की उदारता और दया की भावना के कारण उसका गुणगान किया जाता है।
बहुत बढ़िया। देखिए उन अंशों को संजय जी ने बहुत ही बड़ी तरह से क्या किया, हाईलाइट करके दिखाया गया है अशोक की उदारता और दया की भावना के कारण। मैं अगला प्रश्न आपको सुनाने जा रहा हूं। प्रश्न है, अशोक के जीवन का लक्ष्य क्या था?
एक ही लक्ष्य था उनका, जीव मात्र की सेवा करना ही अशोक जी का लक्ष्य था।
हाँ, क्या इतना ही काफी है या पूरे वाक्य में प्रस्तुत प्रस्तुत करना है?
नहीं सर, नहीं सर, पूरे वाक्य में जाति, धर्म और देश की संकीर्णता को समाप्त कर जीव मात्र की सेवा करना ही उसके जीवन का लक्ष्य था।
जी
तो देखिए सर, यहाँ पर आ, इस गद्यांश पढ़ने से जो उत्तर मैं कैसे बता रहा हूँ, क्योंकि तो देखिए अशोक के जीवन का लक्ष्य क्या था, वहां पर एक पॉइंट है सर, लक्ष्य क्या था।
जी
जब हम उस गद्यांश को देखेंगे तब हमें पता चलता है कि वो पॉइंट्स कहाँ हैं, वहां से वहां तक जो पढ़ने की और समझ में कुछ लिख भी सकते हैं ना सर।
ठीक ठीक है सर, जैसे आपने कहा बिल्कुल सही कहा। उस प्रश्न के उस ढांचे को देख लीजिए, उसके प्रधान शब्दों को देख लीजिए, उन प्रधान शब्दों को उस गद्यांश में चयन कीजिए कहीं से, वो कहाँ, फिर उस उन वाक्यों को उठाकर आप लिख सकते हैं।
हाँ जी। जी जी
ये बात मैं उन बच्चों के लिए कह रहा हूँ जो हिंदी की जिनके लिए कठिन है, मैं सभी के लिए नहीं कह रहा हूँ भाई आप बहुत अच्छी तरह से पढ़ते हैं, आपको ये ज़रूरी नहीं है, आप तो बहुत अच्छी तरह से लिखेंगे जैसे संजय जी ने प्रस्तुत किया है वैसे हाईलाइट करके उस बात को आप प्रकट कीजिए।
जी। नहीं। अगला प्रश्न जी।
अगला प्रश्न है संजय जी आपके लिए है। प्रश्न यह है, सम्राट अशोक के आदर्श हमें क्या प्रेरणा दे रही है?
सम्राट अशोक के आदर्श हमें आत्मकल्याण, धार्मिक सहिष्णुता और विश्व बंधुत्व की प्रेरणा दे रही है।
सही बात है सर, बिल्कुल सही बताया आपने। अगला प्रश्न है आपके लिए। अगला प्रश्न ये रहा, अशोक किसका पौत्र था?
तो अब सब लोगों को पता है, आप भी को भी पता है, क्योंकि हम एक ही बताते हैं कि अशोक चंद्रगुप्त मौर्य का पौत्र था, यानी कि पोता।
हम्म हम्म पौत्र, हाँ, पोता पोता पोता, चंद्रगुप्त मौर्य का पोता था।
पौत्र का मतलब पोता, किसका पोता था? जी जी।
तो इस प्रकार अपठित गद्यांश से जुड़े हुए उस गद्यांश के चार प्रश्न होते हैं, उन चार प्रश्नों का उत्तर आप सही ढंग से दीजिए दोस्तों। ये आसानी के साथ आपको स्कोर करने के लिए एक बहुत अच्छा बहुत अच्छा मौका है, इसे गंवाइएगा मत। ठीक है, हम अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। तो प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पे दिए गए संकेत बिंदुओं के आधार पर 12 से 15 वाक्यों में आपको ध्यान देना होगा, 12 से 15 वाक्यों में किसी एक विषय के बारे में निबंध लिखिए करके कहा जाता है। ये चार अंक का एक बहुत बड़ा प्रश्न है।
इस प्रश्न के अंतर्गत आपको ध्यान देना होगा। तो सबसे पहले विषय को जानेंगे। यहाँ तीन विषय दिए जाते हैं, उन विषय के अंतर्गत आधार बिंदुओं को दिए जाते हैं। तो उन आधार बिंदुओं को आधार बनाकर क्या करना है आपको, निबंध का प्रस्तुति निबंध का प्रस्तुतिकरण करना होगा।
नहीं लिखना
तो सबसे पहला जो विषय है पर्यटन का महत्व, उसमें आधार बिंदुएं हैं पर्यटन का अर्थ, पर्यटन एक उद्योग, पर्यटन से लाभ और उपसंहार करके। तो दूसरा विषय जानेंगे संजय जी।
जी।
दूसरा विषय जो है इसके अंतर्गत ये है कि वन महोत्सव। देखिए इसमें वन महोत्सव के अंतर्गत बताया गया है महत्व है, उपयोग बताने के लिए कहा गया है, वनों के नाश से क्या होता है, और इस विषय का उपसंहार आपको लिखना है।
नाश,
और तीसरा विषय जो है मोबाइल फ़ोन।
मोबाइल फ़ोन
हाँ, आपके पसंदीदा बात बात यहाँ पर पसंदीदा विषय यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है।
जी। मोबाइल फ़ोन
विज्ञान की एक अद्भुत देन है त्वरित संपर्क साधन, खतरे और उचित प्रयोग।
जी।
इस बात पर मैं कुछ चंद बातें बताना चाहता हूं। निबंध की बातें मैं यहां पर खास तौर पर बताना चाहता हूं संजय जी।
जी सर।
निबंध एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है।
जी।
तो दसवीं के छात्र जो आमतौर पर सो अच्छी तरह से लिखने वाले छात्रों के लिए अभिव्यक्ति के प्रश्नों के अंतर्गत यह प्रश्न आता है। निबंध के जो विचार मैं यहाँ पे चंद उदाहरण बताना चाहता हूँ। यानी सही मायने में बंधा बंधा हुआ यानी बात जो है वो निबंध है।
जी।
निबंध के लिए जो तीन विषय दिए जाते हैं और उसके आधार बिंदु दिए जाते हैं दोस्तों, उन आधार बिंदुओं को ध्यान में रखकर निबंध का प्रस्तुतिकरण करना चाहिए।
जी। करना
निबंध के अंतर्गत दोस्तों निबंध के तीन भाग है, यानी पहली जो भाग पहला जो भाग है वो भूमिका है, यानी प्रस्तावना जो कहते हैं। दूसरा जो भाग है विषय का विश्लेषण या विषय विस्तार जो हम कहते हैं। तीसरा जो है वो उपसंहार करके कहते हैं।
जी।
निबंध की शुरुआत जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, यानी बहुत ही आकर्षक होना चाहिए, आकर्षक होना चाहिए।
जी।
कई लोग क्या करते हैं, किन्हीं सूक्तियों से करते हैं। एक एक बात थी पर्या, पर्यावरण प्रदूषण करे के एक विषय दिया गया था, जिसमें एक बच्चे ने क्या किया था, महात्मा गांधी जी का एक कथन को उसने कोट किया था।
हाँ, अच्छा।
तो कहता था कि मनुष्य की भूख या प्यास मिटाने की क्षमता इस धरती में है, मगर उसके लोभ की पूर्ति वह नहीं कर सकती करके बताया गया था।
ओ, बहुत बढ़िया।
महात्मा गांधी जी करके नीचे लिखा गया था। उसे देख ही मैं फिदा हो गया था उसके ऊपर।
अच्छा।
और दूसरा एक लड़के ने क्या किया था, मूल्यांकन के दौरान हमें ऐसी कई बातों का पता चलता है संजय जी।
आते हैं, पता चलता है।
एक पुस्तकालय जो बात दिया गया था टॉपिक, पुस्तकालय के बारे में उसने अंग्रेजी में लिखा था।
हाँ।
मैंने देखा भाई हिंदी के निबंध में अंग्रेजी में क्या बात है करके पढ़ता हूँ, books can not teach God, they can destroy our ignorance करके नीचे स्वामी विवेकानंदा करके लिखा गया था।
हाँ।
और उस बात को उसने कनेक्ट किया था, उसको संबंध ये करना चाहिए।
जी।
कोई एक कविता हो, कोई एक वचन हो, Kannada में हो, हिंदी में हो, संस्कृत में हो, उन बातों को आप उजागर कीजिए, शुरुआत करिए। अगर उसकी शुरुआत अगर अच्छी तरह से रहेगी तो ज़रूर आप परीक्षक के जो है ना उसको ध्यान आप आकर्षित कर पाएंगे। अगर शुरुआत जो है उसमें विषय के महत्व के बारे में भी आप बता सकते हैं दोस्तों। उस विषय के महत्व के बारे में बताइए, सूक्तियों के जरिए शुरुआत कर सकते हैं और इस पर, पर इस प्रकार उस विषय की प्रधानता को ऊपर ध्यान देकर क्या करेंगे, शुरुआत करिए। उसके बाद जो अगला भाग जो है विषय का विश्लेषण।
विश्लेषण।
विषय का विश्लेषण जो है उसे उसमें विषय से संबंधित जुड़े हुए विस्तार से आपको बताना होगा, यानी उसके पक्ष में, यानी उसके विरोध में, उसके समर्थन में कह सकते हैं, उसके विरोध में कह सकते हैं।
विरोध में।
उस विचार से जुड़ी हुई बातें जितना बिल्कुल ही एक संतुलित बातें यहाँ आपको आप करना होगा। बिल्कुल विवरण के तौर पर, यानी दो या तीन पैराग्राफ में क्या करना है उसको आपको बढ़ाना है। तो उसके अंत में, निबंध के अंत में जो उपसंहार, और एक बात है, एक महत्व, बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेज है। उपसंहार के अंतर्गत क्या होता है दोस्तों, आपका जो विचार है, यानी उस उस विषय से संबंधित जो आपने जो सम्मति ली है, जो विचारों को आपने बता बताना चाहते हैं, आप सीधा सीधा आप बता सकते हैं उस विषय के बारे में। एक बार क्या होता, विज्ञान वरदान है या अभिशाप, और यहाँ पे अभी अभी मैंने दिखाया मोबाइल फ़ोन करके। मोबाइल फ़ोन के बारे में मैं उपसंहार के लिए एक बात बताना चाहता हूँ। एक बच्चे ने लिखा था, छुरी से किसी की हत्या भी कर सकते हैं, किसी की चिकित्सा भी कर सकते हैं, है ना।
बहुत बढ़िया
अगर मोबाइल का प्रयोग अगर आप अच्छे कार्यों के लिए करेंगे, ज्ञान हासिल करे करेंगे, तो आपके लिए वरदान सिद्ध होगा।
जी।
मोबाइल का प्रयोग अगर आप बुरे कार्यों के लिए, दुष्कृत्य के लिए करेंगे, तो ज़रूर आपके लिए श्राप सिद्ध होगा। तो इस बात को ध्यान देना होगा। तो इसलिए बहुत ही सचेत होकर मोबाइल का उपयोग आपको करना है। इस प्रकार उस एक बच्चे ने क्या किया था, उस विचार को बहुत ही सुंदर ढंग से उपसंहार में प्रस्तुत किया गया था, उसे हाईलाइट भी किया था। मैं देखकर बहुत ही खुश हुआ। इसमें ज़्यादा नहीं होता, उस उस विषय के बारे में क्या करना है, चंद बातें आपको बतानी हैं और उसके बारे में आ, कई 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 बार क्या होता है, कुछ छात्र ऐसे करते हैं जो निबंध का जो सार सारांश जो होता है, उस सारांश को क्या करते हैं, कुछ चंद बातों को वहाँ पर प्रस्तुतिकरण करते हैं। तो निबंध के तीन भाग जो है, जैसे भूमिका हो, विषय विश्लेषण हो और उपसंहार हो, वहाँ पर दिए गए जो आधार बिंदुओं को ध्यान में रखकर क्या करना होगा, हमें प्रस्तुतिकरण करना चाहिए। तो इस प्रकार अगर आप प्रस्तुतिकरण करेंगे तो वहाँ अगर आपकी गलतियाँ कम होंगे, वाक्य रचना आपकी बिल्कुल सही रहेगी, तो पूरे के पूरे चार अंक आपको पाने में आप समर्थ हो जाएंगे दोस्तों। तो मैं समझता हूँ इतना काफ़ी निबंध से जुड़ी हुई बात।
जी।
हम हम आगे अगले अगले पड़ाव जो अगला प्रश्न जो आखिर जो प्रश्न है उस प्रश्न की ओर ध्यान देंगे।
अगले पड़ाव, अगले प्रश्न के
तो हम अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। संजय जी, अगला प्रश्न है
जी, निम्नलिखित विषय के बारे में पत्र लिखिए। ये पांच अंक के लिए होता है सर।
जी। जी।
जो उस इस पत्र लेखन किस तरह से पूछा जाता है उसके बारे में प्रश्नों को देखेंगे। सबसे पहले अपनी परीक्षा परिणाम के बारे में पिता के नाम पत्र लिखिए और उसका विकल्प है
जी।
तीन दिन के अवकाश के लिए प्रधानाचार्य के नाम प्रार्थना पत्र लिखिए, यानी कि अवकाश यानी छुट्टी।
छुट्टी सर,
तो एक हम इस इसे देखते पता चलता है कि एक पारिवारिक पत्र है और एक व्यवहारिक पत्र है।
व्यवहारिक पत्र।
तो देखिए हम सबसे पहले पारिवारिक पत्र को किस प्रकार से लिखा जाता है लिख सकते हैं।
जी
पहला है, सबसे पहले हम जो पत्र लिखा जाता है सबसे पहले हम दिनांक लिखेंगे, डेट तारीख लिखेंगे।
जी सर, तारीख,
उसके बाद प्रेषक, जो पत्र कौन लिख रहा है उसका बारे में, तो देखिए पता अ ब क दसवीं कक्षा श्री हाई स्कूल, उसका यानी कि वो छात्र जो पढ़ाई कहाँ कर रहा है, वह का वो कहाँ कि, किस को हाई स्कूल से है, वो कहाँ पढ़ाई कर रहा है उसका बारे में उसका पता लिखा है।
हम्म, पता, पता। आप कहाँ के हैं, हाँ, किस हाई किस हाई स्कूल से हैं।
उसके बाद प्रारंभ होता है पूज्य पिताजी, संबोधन, सम, यहाँ पर संबोधन है पूज्य पिताजी।
जी, ये संबोधन है जी,
अगर दोस्त तो प्रिय मित्र, प्रिय सहेली, इस तरह से भी हम दूसरी तरह से हम लिख भी सकते हैं।
ऐसे, हाँ। जी सर,
उसके बाद यहाँ पर देखिए सादर प्रणाम,
जी,
तो यहाँ अभिवादन दिया गया है सादर प्रणाम।
अभिवादन। जी,
उसके बाद तो प्रारंभ किस तरह से, मैं कलेवर, पत्र का कलेवर इस तरह से लिख सकते हैं।
पत्र का कलेवर होगा।
मैं यहाँ सकुशल हूँ, आशा करता हूँ कि आप भी सकुशल होंगे और इस बार परीक्षा में मेरे मेरे अच्छे परिणाम आए हैं, मैं अच्छे अंकों से उत्तीर्ण हूँ। और घर में माताजी को मेरा प्रणाम करना, मैं भाई बहनों को मेरा प्यार कहना, इस तरह से हम पत्र को कलेवर कलेवर लिख सकते हैं।
हम्म, समाप्त।
उसके बाद उसके बाद समाप्ति, आपका प्रिय पुत्र पुत्री। अब यानी कि वहाँ पर प्रेषक में जो लिखा जाता है उसके बारे में लिखा गया है।
हम्म,
उसके बाद सेवा में जो हम किसे लिख रहे हैं, टू एड्रेस, टू एड्रेस वहाँ पर दिया गया है।
जी सर,
तो देखिए पाने वाले का पता।
पत्र पाने वाले का पता, पता वहाँ पे।
इस तरह से हम जो एक उदाहरण के तौर पर आपको या, यहाँ पर ये एक नमूना प्रस्तुत किया गया है, पारिवारिक नमूना।
एक पारिवारिक पत्र का एक नमूना हो गया। तो हम व्यावहारिक पत्र का एक नमूना दिखाइए संजय जी।
तो व्यवहारिक पत्र में होता है कि सबसे पहले दिनांक, उसके बाद प्रेषक सेम, यानी कि हम किसे आ, कौन लिख रहा है, जो लिखने वाले का जो वहाँ पर नाम आता है।
जी, प्रेषक,
उसी तरह अब का दसवीं कक्षा डैश हाई स्कूल, वहाँ डैश डाला गया है कि जो आप कि आ, अपने हाई स्कूल का नाम से लिख सकते हैं, ढांचा वो, वो जी।
आप अपने हाई स्कूल का नाम उसमें लिख सके, लिख सके करके एक ढांचा मात्र है, मात्र एक ढांचा है। हाँ
उसके बाद सेवा में टू, आप लोग पारिवारिक पत्र में टू नीचे आता है, यह व्यवहारिक पत्र में क्या आता है ऊपर लिखना चाहिए, पहले प्रेषक के बाद आ, सेवा में इस तरह टू एड्रेस आता है।
जी, हाँ जी, ऊपर लिख,
प्रधानाध्यापक डैश हाई स्कूल मुंडगोड सिरसी शैक्षणिक जिला, इस तरह से एक एक नमूना है ये सिर्फ जी नमूना दिया गया है यहाँ पर।
जी जी बिल्कुल
तो देखिए आदरणीय महोदय,
जी, यहाँ अभिवादन किया, आपने संबोधन किया प्रधान अध्यापक का, ठीक है, आदरणीय महोदय
आप संबोधन किया आदरणीय महोदय जी। उसके बाद जो क्या हम की विषय क्या है, विषय में अब जो पहले हम तीन दिन की छुट्टी के लिए अवकाश, अवकाश के लिए आपके ने प्रधान अध्यापक के पत्र लिखे, वहाँ कारण नहीं दिया गया है, जो भी कारण हो सकता है, जो विषय यहाँ क्या है आप लिख सकते हैं तीन दिन की छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र, इस तरह से आप लिख सकते हैं।
जी। जी।
उसके बाद उसका कलेवर होगा उपयुक्त विषय के अनुसार मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि, मैं आपसे निवेदन करती हूँ कि आ, मुझे बुखार है तो भी लिख सकते हैं, मुझे गांव जाना है, इस तरह जो भी हो आप उस कारण लिख सकते हैं।
कारण,
जो भी आप अगर अगर आपकी प्रश्न पत्रिका में जो कारण दिया जाए, आप मुझे बुखार है, शादी में शामिल होने के लिए छुट्टी चाहिए, इस तरह जो भी लिखा जाए वैसा आप लोग वहाँ का जो कारण प्रश्न पत्र में जो कारण पूछा जाता है उसी तरह आप यहाँ पर लिखना है। अगर वहाँ कोई कारण नहीं, कोई कारण बताते हुए प्रश्न का इस, इस पत्र को लिखिए, तब आप क्या करना चाहिए, जो भी कारण जो आपके पाठशाला में जो आपके अध्यापक आपके बताए हुए हैं उस कारण को यहाँ पर लिख सकते। उपयुक्त विषय के अनुसार मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि मेरी बहन की शादी मैसूर में होने वाली है, इसलिए दिनांक डैश से डैश तक, यानी कि जो कितना दिन तक आप लिखना है वह लिखते हैं, देने की कृपा, छुट्टी देने की कृपा कीजिए या अवकाश देने की कृपा कीजिए।
ठीक है सर,
उसके बाद आता है धन्यवाद के साथ उनके बाद और आपका आज्ञाकारी छात्र छात्रा।
ठीक है सर। जी।
इस प्रकार हम पत्र को समाप्ति कर सकते
पत्र का समापन सम, समाप्ति कर सकते हैं। तो इतनी देर तक हमने एक प्रतिदर्श प्रश्न पत्र दो को प्रस्तुत करने का आपके सामने पूरी तरह से कोशिश की और अच्छी तरह से उसको मैं समझता हूँ कि हम दोनों ने मिलके इसका अच्छा विश्लेषण भी किया।
जी
आने वाले दिनों में कुछ चंद दिन बाकी है, बचे हैं। दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि आप सभी इसमें ध्यान दें और विषय को अच्छी तरह से जानिए और अच्छी तरह से इसकी तैयारी कीजिए।
जी।
मैं आशा करता हूँ कि आपका जो परीक्षा में परीक्षा में आने वाले दिन होंगे, जो आने वाले परीक्षा के क्षण होंगे, वो सफल हो, सुखमय हो। मैं आप सभी का इतनी देर तक हमें सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद समर्पण करता हूँ।
मैं आपको कहना चाहता हूँ, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
जी।
छात्रों, दोस्तों, आप कोशिश कीजिए, आप अवश्य अप, अपनी मंजिल तक पहुँचेंगे।
ज़रूर।
जो हमने जो बताने की यहाँ पर कोशिश की, आखिर में आप लोग सबको नमस्कार कहता हूँ।
नमस्ते।
नमस्ते।
ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ.
ಖಾಲಿ ಜಾಗ ಭರ್ತಿ ಮಾಡಿ.
ಹೊಂದಿಸಿ ಬರೆದು ಲೆಕ್ಕ ಮಾಡಿ.
ಚಿತ್ರ ಬರೆದು ಭಾಗವ ಹೆಸರಿಸಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಶ್ನೆಗೂ ಉತ್ತರಿಸಿ.
ಪಾಸು ಫೇಲು ಗೆಲುವು ಸೋಲು ಜೀವನ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮಿಗಿಲು.
ಅಂಕಗಳೆಂದರೆ ಮೇಲಿನ ತೊಗಟೆ, ವಿದ್ಯೆ ಅದರ ಒಳಗಿನ ತಿರುಳು. ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ, ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ.
Pariksha Vani.